आप जानते हैं कि प्रतिवर्ष हम हर सत्र के परिणाम देखें तो ऑल इंडिया में आईआईटी एडवांस में यहां से एक बालक ने पहली रैंक दी है पीएच वर्ग से, और राजस्थान की जो पहली मेरिट है, जब मेरिट जब बंद की गई थी तो उस समय पर तीन बच्चों को गोल्ड मेडल दिया गया था, तो उस स्थिति में पहला जो गोल्ड मेडल मिला सीनियर में वो इस संस्थान के विद्यार्थी को ही मिला था, राजीव नरूका को। तो इस तरीके से हर क्षेत्र में ये संस्थान आगे बढ़ता जा रहा है। अब मैं इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए दीप प्रज्वलन के लिए DS Science Academy के डायरेक्टर श्री उमेश जी शर्मा और एकेडमिक हेड श्री आशुतोष जी वर्मा जी से आग्रह करूंगा कि मां सरस्वती के समक्ष दीप प्रज्वलन कर कार्यक्रम का शुभारंभ करें। मैं चाहूंगा कि सभी जोरदार तालियों की करताल से स्वागत करें श्री उमेश जी सर और आशुतोष जी सर का। आइए सर।
या कुन्देन्दु तुषारहार धवला, या शुभ्र वस्त्रावृता, या वीणा वरदण्डमण्डितकरा, या श्वेत पद्मासना।
अब मैं इस कार्यक्रम की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए DS साइंस इंस्टीट्यूट के एकेडमिक हेड श्री आशुतोष जी वर्मा जी को यह मंच सौंपता हूं। श्री वर्मा जी से आग्रह है कि वो पधारें।
DS Science Academy के डायरेक्टर श्रीमान Umesh Kumar Sharma sir, DS Science Academy के एचओडीज मान भाव मैथमेटिक्स एचओडी श्रीमान Atul Sharma sir, physics HOD Diwan ji sir, biology HOD Walia साहब, HRD head Harish Chaturvedi sir, HOD chemistry श्रीमान गजानंद शर्मा सर, सभी सम्मानीय फैकल्टी मेंबर्स, मैनेजमेंट हेड में मैनेजिंग डायरेक्टर श्रीमान Pradeep ji Yadav sir, managing director श्रीमान ARVIND Trivedi sir, अपने यहाँ उपस्थित DS Science Academy की सभी फैकल्टी मेंबर, सभी management staff, DS Science Academy के सभी जूनियर स्टाफ, सभी जूनियर फैकल्टी टीम, आप लोगों का यहाँ पर आज आना हम सब लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण था। शुरुआती दिनों से ही जब यहाँ फर्स्ट क्लास 23 मार्च को यहाँ चलाई गई थी, उस दिन से हमें तय करना था कि आप सभी लोगों को एक बार यहाँ बुलाया जाए, आपका स्वागत किया जाए। तो मेरे प्यारे सभी स्टूडेंट्स के अभिभावक गणों का बहुत बहुत अभिनंदन है, हार्दिक स्वागत है। एक बार जोरदार तालियां चाहूँगा मैं आप सभी का। आज यहाँ इस मंच पर और हम इस सभा में केवल इसलिए मिल रहे हैं कि आपके बच्चे के भविष्य को बनाने में तीन लोगों का बराबर का रोल होता है। एक बच्चे की मेहनत का, एक फैकल्टी की मेहनत का और एक आपके मोटिवेशनल सपोर्ट का। आपके बिना मोटिवेशनल सपोर्ट के हम कोई जंग नहीं जीत सकते। तीनों की बराबर मुख्यता होती है। हमने इस मीटिंग को इस हिसाब से मैनेज किया है कि हम आप में से ज्यादातर गार्जियंस ये बात जानते हैं, कुछ लोग बहुत ढंग से समझते हैं कि आईआईटी और नीट की तैयारी किस पैटर्न पर करवाई जाती है, ये कितना कठिन है। इंडिया लेवल का एग्जाम है, इंडिया लेवल की नेशनल लेवल की फैकल्टीज हमें बुलानी पड़ती हैं, उनके द्वारा उस हिसाब से उस लेवल का पढ़वाना पड़ता है। फिर भी कई बार कुछ अभिभावकों तक ये बात नहीं पहुंचती है। आज हमने सभा इसलिए रखी है, ये मीटिंग इसलिए रखी है कि हम अपने पढ़ने पढ़ाने की कुछ स्ट्रैटेजी आपको बता सकें, कुछ स्ट्रैटेजी आपको बता सकें। और जो सबसे कठिन काम रहा इस DS Science Academy में बड़ी से बड़ी फैकल्टीज को जोड़ने का, हम उनका इंट्रोडक्शन आपसे करा सकें, आप उनसे मुखातिब हो सकें, उन्हें जान सकें। और कुछ आज हम आपसे निवेदन करेंगे कि इस सभा के बाद आपका जो हमें मोटिवेशनल सपोर्ट चाहिए, बच्चे के कैरियर को बनाने में जो सपोर्ट चाहिए, वो हमें मिल सके। तो शुरुआत करता हूं मैं सबसे पहले अपने खुद के इंट्रोडक्शन से। मैं आशुतोष कुमार, मुझे एवी सर के नाम से यहाँ जानते हैं, जनरली लोग वर्मा जी के नाम से भी जानते हैं। मैं आईआईटी कानपुर से बीटेक हूँ, मैं कानपुर का रहने वाला हूँ, उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ। 2007 में मैंने आईआईटी पास आउट किया और उसके बाद से मैंने अध्ययन अध्यापन का काम शुरू किया, टीचिंग का काम शुरू किया। पढ़ाना मुझे अच्छा लगता था, कॉन्सेप्ट मेरे अच्छे थे, इसलिए इस प्रोफेशन को ही मैंने अपना पैशन बनाया और मैंने फिर इंडिया के तमाम अलग-अलग स्टेट में काम किया। फिजिक्स फैकल्टी के तौर पे लगभग 15 से 16 साल मुझे पढ़ाते हो गया। अब तक मैंने कम से कम 15 से 1600 लगभग डॉक्टर्स और 15 से 1600 लगभग इंजीनियर्स बनाए। 8 से 10 लगभग मेरे अपनी ज़िंदगी के वो स्टूडेंट्स भी हैं जो आईएएस ऑफिसर हैं, आईपीएस ऑफिसर हैं।
मेरे इस अपने सफ़र में मैंने बहुत अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट्स पर काम किया, एक अच्छा लंबा अनुभव लिया, फिजिक्स सब्जेक्ट को इस हद तक समझा कि मैं आईआईटी में बच्चों को ये सब्जेक्ट कैसे सिंप्लीफाई करूं और कैसे मैं नीट की तैयारी बच्चों के लिए आसान बनाऊं। पूरे हिंदुस्तान में नीट की तैयारी करने वाले बच्चों की वो हालत है कि पाँच पाँच छः छः साल बच्चे परेशान रहते हैं। एक गार्जियन के दिल से जब पूछा जाता है कि पाँच साल से बच्चा नीट की तैयारी कर रहा है तो उसे लगता है कि काश कहीं अच्छी कोचिंग मिल जाए और अच्छी कोचिंग से बेहतर कोई फिजिक्स के टीचर मिल जाए, क्योंकि फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट हो जाता है जो बच्चों को सिखाना बड़ा टफ होता है। मैंने इंडिया के तमाम अलग-अलग स्टेट में जब काम किया, वहाँ से अनुभव लिया। कम से कम पाँच छः साल पहले मैं DS Science Academy से जुड़ा, उमेश कुमार शर्मा सर से जुड़ा और फिर हमने कुछ दिन यहाँ काम किया। उसके बाद मुझे पता चला कि यहाँ पर आईआईटी और नीट की वास्तव में डिमांड है, यहाँ के बच्चे अच्छे हैं, यहाँ के अभिभावक अच्छे हैं। और फिर उसके बाद कुछ दिनों की मुलाकात के बाद मैं एक साल लगभग मैंने टीचिंग दी। फिर उसके बाद मुझे यहाँ से फिलहाल उस समय जाना था और फिर ये मन में एक कसक सी थी कि मैं DS Science Academy के लिए वापस लौटूं और हमेशा के लिए यहाँ पर पढ़ाने के लिए वापस लौटूं। मैं वापस आया, लगभग दो साल मुझे यहाँ पर अभी हो गया है। कोरोना काल में जब हिंदुस्तान का ज़्यादातर संस्थाएं बंद थीं, तब DS Science Academy अपनी सबसे अच्छी परफॉर्म कर रहा था, अपने हर बच्चे को अच्छा पढ़ा रहा था, नेशनल लेवल की व्यवस्थाएं दे रहा था। एक एक बच्चे को हमने कह रखा था कि आपकी पढ़ाई रुकेगी नहीं, कोरोना का मतलब पढ़ाई बंद हो जाना तो नहीं होगा, वही हमने किया। मैं चाहूंगा कि आज अपनी इस बेस्ट फैकल्टी टीम को मैं इंट्रोड्यूस करूं और आज के इस सिनेरियो की कड़ी को मैं आगे बढ़ाऊं। सबसे पहले, पहले मैं चाहूंगा कड़ीबद्ध में यदि चलूं तो मेरे बगल में जस्ट बैठे हैं नीट फिजिक्स के बहुत अच्छी फिजिक्स फैकल्टी, बहुत बड़े ज्ञाता श्रीमान दीवान फौजदार साहब। एक बार जोरदार तालियां दीवान फौजदार साहब के लिए। इन्होंने हिंदुस्तान के, हिंदुस्तान के बहुत अच्छे अच्छे रिनॉर्ड इंस्टीट्यूट में पढ़ाया, फिजिक्स फैकल्टी के तौर पर इन्होंने काम किया लंबे अरसे से पंद्रह सोलह साल। फिजिक्स सब्जेक्ट को बहुत आसान बनाना इनका मुख्य उद्देश्य था। आप आज इनसे कुछ मुक्तबू होंगे। और दूसरे नंबर पर बैठे हैं हमारे श्रीमान अतुल शर्मा सर, मैथमेटिक्स फैकल्टी है, मैथमेटिक्स एचओडी है। इन्होंने फिजिक्स में काम किया लगभग पंद्रह सोलह साल और ऑल इंडिया रैंक अंडर हंड्रेड के रैंक वाले स्टूडेंट्स को तैयार किया। ट्रेनर रहे जो मैथ्स फैकल्टी। बहुत सारे ऐसे टीचर जो इंडिया में बहुत अच्छी अच्छी जगहों पर पढ़ा रहे हैं, सर के स्टूडेंट रहे या सर से उन्होंने ट्रेनिंग ली। श्रीमान अतुल शर्मा सर, श्रीमान हरीश चतुर्वेदी सर केमिस्ट्री देखते हैं, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक देखते हैं और ऑर्गेनिक जितना कनेक्टेड यूनिट है या सब्जेक्ट है उसको बहुत आसान बनाने में सर को महारत हासिल है। हमारे यहाँ एचआरडी डिपार्टमेंट के हेड हैं श्रीमान हरीश चतुर्वेदी साहब।
और उसके बाद हमारे सम्माननीय श्रीमान वालिया साहब बैठे हैं जो बॉटनी देखते हैं, और हमें गर्व है कि ऐसी फैकल्टी मेंबर्स हमें मिले जो जीवन के 40 से ऊपर साल के लगभग लगभग टीचिंग का अनुभव लेते हुए हमारे साथ जुड़े हुए हैं। एक तरह से बायोलॉजी के गूगल हम लोग मानते हैं, हमारे बच्चों को वो पढ़ा रहे हैं, ये हमारे लिए गौरव की बात है, हम सबके लिए गौरव की बात है। इसी क्रम में मैथमेटिक्स फैकल्टी श्रीमान तेजपाल यादव सर हैं जो मैथमेटिक्स को आसान बनाते हैं, बच्चों के लिए मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं। फिर केमिस्ट्री फैकल्टी श्रीमान एल श्याम सर हैं जो केमिस्ट्री देखते हैं स्टेट बोर्ड में, स्टेट बोर्ड के बच्चों की केमिस्ट्री को दुरुस्त करने में महारत हासिल है सर को। और उसके बाद बैठे हैं श्रीमान डॉक्टर साहब, doctor Manoj ji sir, biology state board देखते हैं, बहुत अच्छे ढंग से बायोलॉजी को पढ़ाते हैं, चाहे वो स्टेट बोर्ड हो चाहे वो जो है फाउंडेशन हो, बहुत अच्छे कमांड पर सर ने बायोलॉजी को तैयार कर रखा है। इसके बाद श्रीमान एस आर सोनी सर हैं हमारे, फिजिक्स देखते हैं स्टेट बोर्ड में, हालांकि सर का लेवल फाउंडेशन का रहता है, लेकिन हमने क्योंकि ट्वेल्थ में फिजिक्स को बहुत अच्छा मजबूत करने का हमने श्रेय बना रखा है, इस हिसाब से सर से हम जो स्टेट बोर्ड की बहुत अच्छी टीचिंग करवाते हैं। श्रीमान सौरभ शर्मा सर हैं, केमिस्ट्री की एक बेहतरीन फैकल्टी हैं, फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक तीनों बहुत अच्छे ढंग से देखते हैं। और उसी क्रम में आगे हैं श्रीमान धाकड़ सर जो कि बॉटनी स्पेशलिस्ट हैं, इनके सब्जेक्ट में 100% मार्क्स आना अपने आप में बड़ी आम सी बात है। और अभी-अभी हमारे साथ थोड़े दिनों में ही जुड़े हुए हैं आईआईटीएन श्रीमान प्रभात रंजन सर जो कि बिहार से हैं और आईआईटी खड़गपुर से सर बीटेक हैं और अभी यहाँ पर केमिस्ट्री हमारे यहाँ देख रहे हैं, खुद का इंस्टीट्यूट चलाया हुआ है, डायरेक्टर रहे हुए हैं और अब DS Science Academy के साथ एक लंबे समय के लिए जुड़े हैं। इसी क्रम में हमारे श्रीमान मलिक साहब हैं, फिजिक्स फैकल्टी हैं, बीटेक हैं, आईआईटी नीट किसी भी लेवल की टीचिंग की बात अगर करें तो मलिक साहब किसी भी लेवल पर फिजिक्स को देखते हैं। और इसी क्रम में हमारे साथ जुड़े हैं श्रीमान आर एस सर जो मैथमेटिक्स फैकल्टी हैं, सीनियर मोस्ट फैकल्टी हैं। आकाश में उन्होंने कई साल तक काम किया, उसके बाद सीकर काम किया, इसके बाद और तमाम अलग-अलग इंस्टीट्यूट पे का-, काम किया। मैथमेटिक्स में बहुत अच्छी कमांड रखते हैं, किसी भी लेवल तक मैथ्स को देखते हैं, ट्रेनर रहे हुए हैं, खुद उन्होंने बहुत सारी फैकल्टीज को ट्रेंड किया है। इसी क्रम में श्रीमान अनिल, अ, अनल सर हैं जो ऑर्गेनिक के स्पेशलिस्ट हैं, सर ने ऑर्गेनिक पे बहुत अच्छा कमांड बना रखा है और आपके बच्चों को ऑर्गेनिक पढ़ाते हैं। और इसी क्रम में आगे श्रीमान सरवन गोयल सर हैं जो कि, अ, जूलॉजी देख रहे हैं, बच्चों की जूलॉजी को दुरुस्त कर रहे हैं। S S sir, S S sir हैं जो कि फिजिक्स देखते हैं, सीनियर फिज-, फिजिक्स फैकल्टी हैं। अ, आकाश में एक बहुत लंबे समय तक लगभग 14-15 साल, अ, एस एस सर ने काम किया और अनुभव लिया वहाँ आकाश का, और वहाँ पर एक सबसे बेहतरीन फैकल्टीज के अवार्ड सर को मिले और अब यहाँ पर हमारे यहाँ सेवाएं दे रहे हैं। ये हमारी फैकल्टी टीम है। ये फैकल्टी टीम हमने जिनका इंट्रोडक्शन आपको करवाया है, इंडिया के अलग-अलग स्टेट के रहने वाले हैं और यहाँ DS Science Academy में सेवाएं दे रहे हैं। और मैं चाहूँगा इस मंच को श्रीमान हमारे डायरेक्टर साहब उमेश कुमार शर्मा सर आएँ, आपको संबोधित करें। आप सभी की एक बार जोरदार तालियों के साथ मैं उनका स्वागत करना चाहूँगा। श्रीमान श्रीमान उमेश कुमार शर्मा सर का। सभी फैकल्टी मेंबर्स के द्वारा भी मैं चाहूंगा एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें श्रीमान उमेश कुमार शर्मा सर।
धन्यवाद आशुतोष सर। माँ शारदे के चरणों में नमन। मैं मेरे प्यारे बच्चों के अभिभावकों का आज इस DS science institute में हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं कि हमारे एक छोटे से बुलावे पर आप सभी अपने बच्चे के भविष्य को ध्यान में रखते हुए और संस्था में होने वाली गतिविधियों के बारे में जानकारी लेने के लिए, किस प्रकार से उनके साथ मेहनत होनी है सबको जानने के लिए आप सभी आए हैं। आपका कोटि-कोटि धन्यवाद। मैं मेरे सभी फैकल्टी साथियों का आज इस मंच से बहुत-बहुत धन्यवाद और स्वागत करना चाहूंगा कि जिन्होंने DS Science Academy पर अपना विश्वास जताया, यहां के बच्चों को जो कुछ उन्होंने अपने अनुभव से आज तक विभिन्न संस्थाओं में जो सीखा है, जो उन्होंने कड़ी मेहनत की है, उस पूरे अनुभव को बच्चों के साथ निरंतर साझा करने के लिए और इस परिक्षेत्र के रिजल्ट को उन्नयन के लिए न केवल एक वर्ष के लिए बल्कि कई कई फैकल्टी टीम ने 3, 5 और अधिक उससे अनुबंध पर DS Science Academy को समर्पित कर दिया है। मैं ऐसी DS Science Academy की युवा प्रतिभाशाली और एनर्जेटिक टीम का बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं। मैं उन सभी मेरे मैनेजमेंट के साथियों को जो मेरे बच्चों के अभिभावकों के साथ निरंतर संपर्क में रहते हैं, उनकी जो भी जानकारी, बच्चा आया है नहीं आया है, क्या उसकी पोजीशन चल रही है, आप तक लगातार पहुंचाते रहते हैं, जुड़े रहते हैं। मैं ऐसे सभी मैनेजमेंट साथियों का भी इस मंच से आभार और धन्यवाद देता हूं। देखो, किसी बच्चे की उन्नति में, किसी बालक की प्रोग्रेस में जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु होते हैं, जो आशुतोष वर्मा सर ने बताया, मेरे हिसाब से उसमें तीन पक्ष बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। एक, बालक की स्वयं की मेहनत। नंबर दो, जो फैकल्टी मेंबर्स जो उनको पढ़ा रहे हैं और मैनेजमेंट, और तीसरा अभिभावकों के द्वारा बच्चे पर ध्यान देना, उसकी जानकारियों को अवगत कराना। इन तीन बिंदुओं पर एक बच्चे का करियर डिपेंड करता है।
और सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज इनमें जो होती है वह होती है एक अच्छे टीचरों का चुनाव करना, क्योंकि कभी भी बच्चे में कितनी ही योग्यता क्यों ना हो, कितना ही वह सक्षम क्यों ना हो, जब तक उसको उस लेवल की फैकल्टीज नहीं मिलेगी, उस लेवल की पढ़ाई नहीं मिलेगी, वह बच्चा उस सब्जेक्ट को उतनी गहराई में नहीं समझ पाएगा। एक्चुअल में मैं अगर यहां बताना चाहूं सब्जेक्ट्स के बारे में, जब अपन पढ़ा करते थे एक कंपटीशन और एक स्टेट बोर्ड में क्या अंतर होता है, ये फैकल्टीज में क्या डिफरेंस है, मैं बहुत शब्द, सरल शब्दों में इसको आपको समझाऊं। जब एक बालक बोर्ड की तैयारी कर रहा होता है तो बोर्ड की तैयारी में जो आने वाले क्वेश्चंस होते हैं वो बुक से एज इट इज होते हैं, यानी उसमें केवल ज्ञान की उल्टी करना होता है, क्या ये आपको आता है। कंपटीशन में ऐसा नहीं है। कंपटीशन में जो कुछ आपको याद है वह नहीं पूछा जाता, बल्कि उस याद हुई चीज को आप उपयोग में लेना जानते हो कि नहीं। तो कई बार बच्चे को वो सबक याद होता है लेकिन वो क्वेश्चंस में उसको इंप्लीमेंट कर पाए, उसका प्रयोग कर पाए, यही महारत, यही दक्षता उसकी कंपटीशन देखना चाहता है। और ये जो फैकल्टी टीम बैठी हुई है, मैं इस गंगापुर सिटी में जिस दिन DS Science Academy की स्थापना की गई थी उस दिन से ही मैं हमेशा ये प्रयासरत रहा था कि DS Science Academy केवल एक चीज की वजह से जरूर जाना जाना चाहिए, वो है इसकी क्वालिटी। और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि DS Science Academy ने टीचर्स की क्वालिटी में कभी कोई समझौता नहीं किया। हां, कोई भी काबिल शिक्षक, कोई भी काबिल शिक्षक, चाहे वो कहीं का भी हो, किसी भी पैकेज पर अगर मुझे लगा कि ये मेरे विद्यार्थियों के हित में है, तो चाहे कैसा ही समय हो, इंस्टीट्यूट की स्थिति कैसी ही क्यों ना हो, इवन कोरोना काल तक जैसी विभीषिका में आपने अगर हमारे यूट्यूब चैनल से या फेसबुक पेज से अगर आप जुड़े हुए होंगे तो आपने देखा होगा कि उस टाइम में भी हमने कई आईआईटीएंस को नई ज्वाइनिंग दी, जबकि उस दौरान कई संस्थाओं के द्वारा टीचरों को निकाला जा रहा था। क्योंकि उस दौरान मुझे एक अपॉर्चुनिटी दिखी। वो अपॉर्चुनिटी क्या थी कि अच्छी-अच्छी संस्थाओं ने टीचरों को फ्री कर दिया और वह टीचर मुझे मिलने लगे, तो मैंने कभी उस टीचर को लौटाया नहीं। मुझे अगर लगा कि इस व्यक्ति में काबिलियत है, या मेरे, मेरे बच्चों को उनके मुकाम तक पहुंचाने में मेरा भरपूर साथ देगा और उस बच्चे को उसकी काबिलियत से ज्यादा बेहतर परिणाम दिलाने में सक्षम है, मैंने उस फैकल्टी को चाहे कोई पैकेज हो उसको मना नहीं किया। और आपके बच्चों के भविष्य के लिए, आपके भविष्य के लिए और इस संस्था की ग्रोथ के लिए और इस गंगापुर सिटी को शैक्षणिक नगरी बनाने के लिए मैंने कोई कसर नहीं छोड़ी और मुझे इस बात की खुशी है आज।
जब मैं किसी फैकल्टी को अनुबंध कर रहा होता हूं तो इस बात का मैं उनसे विशेष गुजारिश करता हूं, क्योंकि मुझे पता है पूरे हिंदुस्तान में अगर आप किसी भी इंस्टीट्यूट के पास अगर जाओगे तो किसी के पास दो फैकल्टी बढ़िया, किसी के पास तीन फैकल्टी बढ़िया। एक बच्चे को, एक बच्चे को जो पढ़ने वाला हो उसको अगर सारी उसकी बेस्ट टीम पढ़ाए, ये कतई पॉसिबल नहीं होता। क्योंकि एक डायरेक्टर का क्या ख्याल होता है कि वह बच्चों को अनुबंध करके रखे, बच्चों को इंगेज करके रखे, एक दो अच्छे टीचरों को दिखाए, क्योंकि अगर तीन टीचरों को उसने सब बच्चों के लिए लगा दिया तो एक टीचर मैक्सिमम चार क्लास लेता है सर। तो जब एक बच्चा चार क्लास लेता है और जिस इंस्टीट्यूट में हजारों हजारों की संख्या में विद्यार्थी पढ़ रहे हो, तो कैसे वह अपनी श्रेष्ठ टीम को सभी बच्चों के लिए प्रोवाइड कर सकता है? नहीं। और हजारों स्कूल, लाखों स्कूल इस हिंदुस्तान में हैं और कितने ही ऐसे स्कूल हैं। जब ये संस्था ओपन हुई थी तो कोई सोच नहीं सकता था 2005 में कि कभी कोई विद्यालय से आईआईटी या नीट में सिलेक्शन हो जाता होगा। हमने वह दौर देखा है, आप सभी ने वह दौर देखा है जब हम अब छह घंटे स्कूल में पढ़ने के बाद और इसी गंगापुर सिटी के रोडों पर एक ट्यूशन फिजिक्स का पढ़ने के लिए वैद्य कॉलोनी में, केमिस्ट्री का पढ़ने के लिए सब्जी मंडी में और बायोलॉजी का या मैथमेटिक्स का पढ़ने के लिए किसी अन्य कॉलोनी में दौड़ा करते थे। आप सभी उस बात के गवाह होंगे। यानी छह घंटे स्कूल में देने के बाद तीन घंटे ट्यूशन पढ़ने के लिए, वह भी मात्र स्टेट बोर्ड के पढ़ाई, उसको पढ़ने के लिए आप अपने महत्वपूर्ण साढ़े चार, पांच, छह घंटे खराब करते थे। तो जब एक बच्चा जब अपना छह घंटे स्कूल में दे, छह घंटे और पढ़े, बारह घंटे केवल दौड़ दौड़ के पढ़ता रहे, तो क्या संभव है कि अगर एक बच्चे को मैं चौबीसों घंटे मेरे पास बैठा करके पढ़ाऊं, चौबीसों घंटे पढ़ाऊं, केवल छह घंटे सोने के लिए दूं, तो क्या कभी उसका रिजल्ट अच्छा आ सकता है? कदापि नहीं। कई अभिभावकों की यह धारणा होती है कि बच्चे को ज्यादा से ज्यादा पढ़ाया जाए। नहीं, मैं यहां इस चीज को परिशुद्ध करना चाहूंगा कि जब तक बच्चा स्वाध्याय नहीं करेगा तब तक रिजल्ट प्राप्त नहीं होगा। मैं आपसे यह चाहता हूं, मेरे अभिभावकों से चाहता हूं, क्योंकि दूसरे नंबर की सबसे बड़ी जो कड़ी होती है एक बच्चे के भविष्य के निर्माण में, वह होती है अभिभावक। पहले नंबर की जो चीज होती है वह हम प्रोवाइड कर रहे हैं, चाहे उसके लिए कुछ भी कीमत क्यों ना चुकानी पड़े। जब भी मुझे कोई और काबिल शिक्षक और नजर आएगा तो मैं उसको जोड़ने से कतई नहीं हिचकिचाऊंगा, इसमें कोई दोहरा नहीं है। दूसरे नंबर पर जो जिम्मेदारी आती है वो मेरे प्यारे अभिभावकों की आती है। केवल संस्था भर में उसको भेज देने मात्र से परिणाम नहीं आते। हमको आज इस मीटिंग को बुलाने के पीछे हमारा जो ध्येय था, जो उद्देश्य था, वह यही था कि आपका जब तक हमारे सहयोग नहीं मिलेगा, बच्चे के बारे में पूरी गतिविधियों की जानकारी नहीं मिलेगी, कितनी ही चीजें ऐसी होती हैं जो हमें पता नहीं होती। एक बच्चे के सामान्य जानकारी, उसका कैसा नेचर है, कैसा स्वभाव है, पढ़ रहा है नहीं पढ़ रहा है, मोबाइल में एंगेज है, छोटे भाई बहनों से लड़ाई कर रहा है, या उस जगह आकर के पढ़ रहा है जहां सब घर वाले बैठे हुए हैं, या अपना टाइम किल कर रहा है, ये आपको बेहतर पता होता है, परिवार को बेहतर पता होता है। आपको केवल हमारे मैनेजमेंट को, अब हम देखो हमारे शीर्ष मैनेजमेंट में यहां जो एचओडीज के अलावा मैनेजमेंट के डायरेक्टर हैं वो तीन सेपरेट डायरेक्टर्स के लिए रखे हुए हैं, कोऑर्डिनेटर रखा हुआ है। हमने सारी व्यवस्था इनके लिए कर रखी है। बच्चों के लिए जरूरत पड़ने पर मोटिवेशनल क्लास भी हमारे द्वारा ली जाती है, बच्चों को जो है बड़े प्यार से समझाया जाता है। निश्चित रूप से उनके करियर के बारे में मैं स्वयं जाकर के बच्चों को समझाता हूं और आप ताज्जुब करोगे, मैं कई बच्चों में इस बिल्डिंग के बाद आमूल चूल परिवर्तन देख रहा हूं। हाँ, कुछ बच्चों में अभी भी सुधार की आवश्यकता है। तो अभिभावकों की जो जिम्मेदारी बनती है वो बच्चों को लेकर के उससे संबंधित उसके स्वास्थ्य का ध्यान रखें, उसके खान पीन का ध्यान रखें और बच्चे को अनावश्यक कई बार अपन ओवरबर्डन जो दे देते हैं एक अभिभावक, जैसे अक्टूबर का महीना जैसे गुजरता है तो कई बार मुझे सुनने में आता है एक अभिभावक बच्चे से कहता है, बेटा बोर्ड को देख लेना, कहीं ऐसा ना हो तो या फाउंडेशन के चक्कर में बोर्ड ले बैठे। उसका यह कहना हमारी पूरी स्ट्रेटजी जिसको अभी आपने आशुतोष जी ने बताई थी, उस पूरी स्ट्रेटजी को धराशायी कर देता है। नहीं, आप केवल जो बच्चे का जो ध्यान रखना है वो है उसके आवर्स, यानी वो बच्चा कितने आवर्स सिटिंग देता है। मैं आपको एक चीज बहुत जो अभिभावकों को, मैं बच्चों को भी बताता हूं, मैं आपको भी इस जगह आपको जरूर शेयर करूंगा। एक कंपटीशन जब एक बच्चा लिख रहा होता है ना, तो उस बच्चे को तीन घंटे के कंसंट्रेट होने की भयंकर जरूरत होती है। अगर मैं आपको सबको जोड़ बाकी गुणा भाग आता है, you all know addition, multiplication, division, subtraction सब आते हैं आपको, जोड़ बाकी गुणा भाग आते हैं। अगर मैं आपको यहीं तीन घंटे बिठा करके सौ क्वेश्चन जोड़ बाकी गुणा भाग के दे दूं तो कोई व्यक्ति आधा घंटे बाद गलती करना शुरू कर देगा, किसी का कंसंट्रेशन एक घंटे बाद खराब हो जाएगा, कोई व्यक्ति दो घंटे बाद अपना कंसंट्रेशन ब्रेक कर देगा, यानी एक सीमा होती है। और कंपटीशन में एक बच्चे को लगातार तीन घंटे तक कंसंट्रेट करना होता है। वह कंसंट्रेशन कैसे आता है यह मैं आपको बता रहा हूं कि बच्चे की सिटिंग दिन में कम से कम कम से कम यह ध्यान रखो कि दो स्ट्रेचेज ऐसी हों, दो सिटिंग ऐसी हो जिसमें बालक ना पानी के लिए उठे ना पेशाब के लिए उठे और तीन घंटे की सिटिंग दे।
मिनिमम तीन तीन घंटे की दो सिटिंग दे। जब तक इस रिगरस प्रोसेस को बालक फॉलो नहीं करेगा, आप कई बार देखते होंगे जब आपका बच्चा टेंथ क्लास का पेपर लिख के आया था तो उसको ये आते हुए क्वेश्चंस भी गलत हुए थे। वो ये आपसे शिकायत कर रहा था या कहा होगा, अरे ये मुझे आता था मैं गलत कर आया, ये मुझे आता था ये मैं गलत कर आया। और कंपटीशन में तो ये बहुत सुनने को मिलता है, कितने ही नेगेटिव क्वेश्चंस करते हैं। मैं उस नेगेटिव क्वेश्चंस को कैसे रोका जाए, उस नेगेटिव, बहुत से गार्जियन मेरे से पूछते रहते हैं, सर हमारा बच्चा नेगेटिव बहुत करता है, सर ये नेगेटिव बहुत डाल देता है। तो नेगेटिव क्यों डाल देता है? लैक ऑफ कंसंट्रेशन, यानी पेपर के दौरान उसके तीन घंटे जो उसके द्वारा जो बिताए जा रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं उसकी कंसंट्रेशन में कमी आई है और वह गलतियां होने लग गई हैं जो प्राय नहीं होनी चाहिए थी। तो इस कंसंट्रेशन लेवल को आपको मेंटेन करवाना है, जरूर से जरूर मेंटेन करवाना है। अगर देखो किसी भी बच्चे की, आज आपका भी ध्येय वही है, मेरा भी ध्येय वही है, प्रत्येक बालक यहां से सक्सेस हो, इसी धारणा के साथ DS Science Academy काम करता है। आज जब बालक सफल होता है तो एक अभिभावक के लिए उसके जीवन की सबसे बड़ी पूंजी क्या होती है? वह बहुत अच्छा पैसा कमाए? नहीं। क्या उसका बहुत अच्छा नाम हो? मेरा मानना है नहीं। उसकी सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी होती है ना, वह होती है अपनी संतान को यथेष्ट ऊंचाई पर पहुंचा देना। क्योंकि कुछ वक्त बाद आपको यदि जाना जाएगा तो वो आपके बच्चों के नाम से जाना जाएगा। और यह हमारी एक बच्चा, आपका बच्चा योग्य बने, एक अच्छा नागरिक बने, ताकि आपका अगली पीढ़ी दर पीढ़ी ये नाम चलता रहे। इसी ध्येय के साथ एक अभिभावक अच्छी संस्था का चुनाव करता है। तो आपकी बहुत सारी जिम्मेदारियां बन जाती हैं। और यदि आपको लगे कभी भी बालक की कोई छोटी से छोटी कमी हो, हम बड़े, हमें सैकड़ों तरीके आते हैं बालक को समझाने के, पीटना नहीं है ना आपको ना यहां, जरूरत ही नहीं है। वो एक वक्त हुआ करता था जब बच्चा समझता ही इसी से था। आप याद करो, मुझे नहीं लगता हम में से कोई भी एक ऐसा मौजूद रहा हो जिसके गुरुजी के हाथों का स्वाद नहीं चखा हो, निश्चित रूप से। लेकिन अब वह वक्त नहीं है, क्योंकि बच्चे को ऐसे साइकोलॉजिकल ट्रीट करना होता है और वो हमें बहुत अच्छे से आता है, बहुत अच्छे से आता है। उसकी आप कोई भी कमी देखो, कोई भी कमी देखो, उसको ढकने का प्रयास मत करो। अगर आपका बालक पढ़ने में बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा परिणाम दे रहा है, लेकिन वह संस्कार युक्त नहीं है, तो देश निर्माण में उसका कोई योगदान नहीं होगा। आपका बच्चा संस्कारित होना भी चाहिए।
उस कड़ी में अगर हम कोई भी इस बच्चे में एक या दो अच्छे गुण सिखा पाए, आपके बताए हुए बातों से हम कुछ उसमें अच्छा परिवर्तन कर पाए, तो यह उसके जीवन के लिए बहुत उपयोगी साबित होगा। आप बच्चे की कमियों को, मैं स्पेशली मेरी माताओं से कहना चाहूंगा कि वो केवल ये सोच करके कि इसको स्कूल में डांट पड़ेगी, नहीं, ऐसा नहीं है। आप छोटी से छोटी कोई बात जो आपको लगे कि अगर इसमें ये सुधार आ सकता है, ये कमी आप जो देख रहे हो उस कमी को, क्योंकि ये एज अभी ऐसी है कि आज इस कमी को पूरा किया जा सकता है, जब यही बट वृक्ष बन जाएगा तो यह कमी परमानेंट उसके साथ जाने वाली है, जो अपन को आगे जाकर के बहुत दुखदाई साबित हो जाएगी। अभी हम कंट्रोल कर सकते हैं। आपको बच्चों को समझाना होगा कि हमसे ज्यादा आपको ये संस्कार देने होंगे उस बच्चे में कि हमसे ज्यादा आपको गुरुओं की माननी है। ये आपको क्या, हालांकि वो जानता है, लेकिन आपको ये कहना होगा, क्योंकि हम एक गुरु एक ऐसी चीज होती है, वह कहते हैं ना गुरु ब्रह्मा, क्यों गुरु का पद सबसे ऊपर कहा गया है? आप सभी अपने बच्चे को किस लिए पढ़ा रहे हो कि आपकी अगली पीढ़ियों का नाम रोशन हो। जब आप धूप में आ, आ, जो बुढ़ापे में आपकी खाट पड़ी हुई हो तो छाया में लगा दे, आप प्यासे मर रहे हो तो वो आकर के पूछ ले कि प्यास लगी है क्या। हर एक के पीछे एक लॉजिक होता है। गुरु कभी भी इस ध्येय से नहीं पढ़ाता। कोई बालक आज तक किसी भी गुरु को ले जाकर के ना कोई पहली पेमेंट दी है, ना कभी उसका कोई हालचाल जाना है। गुरु वहीं से खुश होता है कि आज मेरी बेटी प्रियांशी जो हार्डी कॉलेज में है, आज मेरा कुलदीप आईएएस है, आज मेरा फलाना आईपीएस है, आज वो वहां है, वो यहीं से खुश होता रहता है और यहीं से उसको आशीर्वाद देता रहता है। इसीलिए बे निश्चिंत भाव से उसके मन में उसके भविष्य से केवल उसकी उन्नति का भाव होता है, इसके अलावा उससे कोई उसके बदले में अपेक्षा नहीं होती। यही वजह है कि गुरु का स्थान माता पिता से श्रेष्ठ बताया गया है। और मैं इस मंच से आज इस दावे के साथ कहता हूं कि DS Science Academy ने आज तक हमेशा बच्चे के सपनों को अपना समझ करके जिया है। आज जब एक बालक जब अपने मुकाम पर पहुंचता है तो शायद जो आपको खुशी होती होगी उससे कई हजार गुना खुशी हम आप एक दिन महसूस करते हो और हम उस खुशी को हम हर दिन जीते हैं। और यही प्रेरणा उन बच्चों को उनके गंतव्य तक पहुंचाने की यही प्रेरणा हमें निरंतर आगे से आगे कठिन से कठिन चुनौतियों को लड़ने में आपका हमारा संबल बन जाती है। और मैं अभिभावकों का भी आज इस मंच से बहुत धन्यवाद दूंगा। मैं आपको एक चीज जरूर बता दूं, आप आपका बालक यदि DS Science Academy में है तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि वह सुरक्षित हाथों में है। मैं आज कोई भी अभिभावक, आप याद कर लो, आज आप किसी भी अभिभावक को जानते होंगे जिसका बालक कोटा के किसी नामी इंस्टीट्यूट में, जयपुर के किसी नामी इंस्टीट्यूट में पढ़ रहा होगा। मैं दावे के साथ कह सकता हूं उस बच्चे का अपने बच्चे के साथ कंपेयर कर लेना, वह उसको बोर्ड परिणाम में पीटेगा, कंपटीशन परिणाम में पीटेगा, जहां जरूरत होगी वहां उसको नीचे करके देगा और बहुत कम फीस में। आज तक मेरे कोई बच्चे ने मुझे नीचा नहीं दिखाया है। मैं आपसे, हाँ, कई बार बोर्ड जो परिणाम होते हैं, कंपटीशन के जो परिणाम होते हैं, वह अपेक्षित नहीं रहते, कभी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अगर कोई एक परिणाम कभी बच्चे का खराब होता है तो मैं आज अभिभावकों से कह देता हूं वह उसकी लाइफ का एंड नहीं है। आप अच्छे से बात को जान लो, अगर कोई एक परीक्षा उसकी बालक की गड़बड़ हो गई तो ऐसा नहीं समझे कि ये कुछ नहीं कर पाएगा, उसको कतई ये ताने नहीं मारे जाएं। जनरली क्या होता है, जब मैं पढ़ा करता था, मान लो मेरी जो है टेंथ क्लास में 75% थी, तो मेरी माँ जब खाना खा रहा होता, जब मैं रोटी खा रहा होता, देख फलाने छोरा की पिचासी बनी है, देख ढकाने की निन्यानवे बनी है, अरे तू ढोर है, तो उसे कहते कहते परेशान हो गए। नहीं, ऐसा कतई नहीं कहना है। उसको हमेशा सकारात्मकता से मोटिवेट करना है, उसको पॉजिटिविटी से मोटिवेट करना है, नकारात्मकता से कभी पॉजिटिविटी नहीं आती। DS Science Academy जिस ध्येय के साथ इस गंगापुर सिटी में स्टार्ट हुआ था, तो गंगापुर सिटी को कोई शैक्षिक नगरी के बारे में सोचे ये सपना ही संभव नहीं था। आज इस संस्था का नाम राष्ट्रीय पटल पर इसके निरंतर परिणामों की वजह से लिया जाता है। और मुझे बेहद खुशी है, अगर मैं कुछ परिणामों की बात करूं जो शायद आपको पता नहीं होंगे, कोरोना काल से पहले की अगर मैं बात करूं 2018 में, तो एक लगातार आईआईटी जेईई मेन में 2014-15 के बाद कोई सा ऐसा साल नहीं है जहां कक्षा बारह के साथ आईआईटी मेन में सिलेक्शंस का सैकड़ा नहीं लगाया है, शतक नहीं लगाया है। यही नहीं, अगर मैं आईआईटी जेईई एडवांस्ड की बात करूं तो हमारा एवरेज किसी भी काल में कक्षा बारह के साथ 50 विद्यार्थियों के सिलेक्शन कर रहा है। और 50 आईआईटी एडवांस में मैं गंगापुर सिटी की और संभाग की किसी भी संस्था को इस मन से दावे के साथ कह सकता हूं, जिस दिन से उसकी स्थापना हुई है और आज तक उसके सारे सिलेक्शनों को जोड़ लिया जाए तो वह DS Science Academy के एक वर्ष के सिलेक्शन की तुलना नहीं कर सकता। यह अंतर है DS Science Academy और अन्य संस्थाओं में, और ये सब संभव हो पाया है वो आपके भरोसे के कारण।
मैं मानता हूं, मैं ये जानता भी हूं कि कई अभिभावकों की बहुत सारी समस्याएं हैं। निश्चित रूप से मैं उनसे वन टू वन मीटिंग करूंगा। हर बालक अपने आप में एक अद्वितीय होता है, हर बालक की क्षमताएं अलग-अलग होती हैं, हर बालक का नेचर अलग-अलग होता है। एक करियर निर्माण एक इस लेवल पर, यही उसके खेलने कूदने के दिन है, यही उसके शैतानी करने के दिन है और यही उसके भविष्य निर्माण का समय भी है। तो हमको इसमें एक सामंजस्य बिठाना होता है, ये नहीं कि उसके खेल की गतिविधियों को, या कई बच्चे जरूरत से ज्यादा मोबाइल, कई बार क्या है कि पेरेंट्स को दबाव में ले लेते हैं। मैं आपसे जो भी बच्चे की आपकी स्थिति हो, वन टू वन आप आइए, अवगत कराइए, और मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि जिस शिकायत को लेकर के आप आए हो, अगले कुछ दिनों में वह शिकायत आपको देखने को नहीं मिलेगी। हमें वह साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट करना आता है, आप बेफिक्र रहिए इस बात के लिए। और आपने कई बार सुना होगा कि यह संस्था पता नहीं कितने कितने कारनामों में इन्वॉल्व होती है। कहीं ना कहीं से आपको कोई रीट पेपर में DS Science Academy को घसीट देता है, कहीं कोई और प्रकरण में घसीट देता है। यह उन संस्थाओं की नाकामी का परिणाम है जो संस्थाएं अपने बच्चों के या अभिभावकों के पैसे को केवल इस बात में खराब कर रही है कि वह DS Science Academy को डिफेम करे। उन्होंने क्या-क्या हथकंडे नहीं अपनाए। अब आप सोच रहे हो कि मैं इस बात को क्यों कर रहा हूं। हां, आप सब जानते हो कि DS Science Academy आपका संबल हमेशा मेरे साथ रहा है। मेरे बच्चे, मेरे अभिभावक इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि DS Science Academy में केवल एक चीज होती है, वो है विशुद्ध मेहनत, कठोर मेहनत। कोई एक बालक आकर के कहे तो सर मुझे ये परेशानी है, कई कई बार एक एक बालक को जितना वक्त यहां से दिया गया है वो अतुलनीय है। तो आपको जब सुनने में आता है कि ये संस्था ऐसा कर रही है, तो कभी ना कभी आपको ये लगता होगा यार कहीं ना कहीं दाल में कहीं ना कहीं कुछ काला तो होगा। मैं आज इस मंच से आपको ये आश्वस्त कर देता हूं, आप बेफिक्र हो जाइए। DS Science Academy ना कभी किसी स्कैंडल में साथ दिया है, ना दे रही है, ना भविष्य में देगी। आप किसी के साथ चैलेंज ले सकते हो इस बात का। और हम हर किसी जांच में, ऐसी कौन सी जांच है जो DS Science Academy की नहीं हुई है। मैं उस संस्थाओं को आज इस मंच के माध्यम से कह बताना चाहता हूं कि वह अपनी पढ़ाई बच्चों के हित के विषय में सोचें। किसी संस्था की लकीर को छोटा करने के बजाय उसकी लंबी लकीर खींचना, अपनी लंबी लकीर बनाना प्रारंभ करें, तो वह उनके हित में होगा।
ये बात नहीं है कि वो हमें डिफेम कर रहे हैं, बात यह है कि वो इस गंगापुर सिटी को शिक्षा नगरी बनाने से रोक रहे हैं। आज कितने ही अभिभावक, कितने गार्जियंस आज अन्य स्टेटों के DS Science Academy में पढ़ते हैं। न केवल राजस्थान के, पूर्वी राजस्थान के बच्चे, बल्कि एमपी के कई सारे बच्चे, यूपी के कई सारे बच्चे जो सटे हुए इलाके हैं, चाहे अलीगढ़ हो, चाहे आगरा हो, मथुरा हो, श्योपुर एमपी हो, कितने क्षेत्रों के बच्चों का विश्वास DS Science Academy के ऊपर जमा, जमा है। और मैं आज इस मंच के माध्यम से आपसे दावे के साथ कह सकता हूं कि ना आपके बच्चे को हारने दूंगा, ना आपको हारने दूंगा। मैं मेरी पूरी ताकत लगा दूंगा, चाहे इसके लिए मुझे कुछ ही क्यों नहीं करना पड़े। आप एक बार उस बालक की संबंधित परेशानी को मेरे सामने ला करके रखो, मैं पूरी ताकत के साथ उसके साथ खेलूंगा। हां, अभी देखने में आया है, आप भी कई बार सोचते होंगे कि आप प्रियांशी, जो हमारी बेटी प्रियांशी थी, जिसको नीट टारगेट में जिस बच्ची ने पूरे संभाग में ऐतिहासिक परिणाम दिया, 720 में से 690 अंक दिए। आप जब यहां से जाओगे तो कई एक संस्था ने उस बच्ची को अपना बता करके और उसका रिजल्ट होर्डिंग पे छाप रखा है। ये कहां का न्याय है? ये चीजें किसी संस्था को आगे नहीं बढ़ाती। हां, लेकिन इससे क्या होता है, मेरे बच्चे इस बात को जानते हैं, अभिभावक इस बात को जानते हैं, लेकिन हर कोई नहीं जानता। तो आज मैं इस मंच के माध्यम से उनको आगाह करता हूं कि ऐसी कुत्सित घिनौनी हरकतें न करें। अभी आप देखोगे 2022 के परिणामों की मैं अगर बात करूं तो अभी जब मैं शुरुआत में जब यहां, अ, गार्जियंस का, अ, अभिवादन कर रहा था तो श्रेया जो मेरी बिटिया है, जो कहीं, अ, अन्यत्र स्कूल में पढ़ी है, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो अन्यत्र स्कूलों में पढ़े हैं। अ, जो हमारा एक बच्चा है, अ, सर जो, अ, भुवनेश, वह भी, अ, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, जो क्लास ट्वेल्थ तक अन्यत्र पढ़ा था। जब उनका परिणाम आएगा तो मैं आपको आज इस मंच से कह रहा हूं कि गंगापुर सिटी को गौरव होगा और गंगापुर सिटी इस बात के लिए कि बच्चों को कोटा न भेजना पड़े, इस बात के लिए और ज्यादा दृढ़ प्रतिज्ञ हो जाएगी, आपके मन में और विश्वास जगेगा कि यह संस्था 700 के नंबर 720 में से 700, इससे अधिक नंबर हम दिलाने में इसी वर्ष सक्षम हो पाएंगे। यही नहीं, कक्षा 12 के साथ आईआईटी जेईई मेन और एडवांस और टारगेट के बेस से भी हम इस साल 100 परसेंटाइल, 100 परसेंटाइल गंगापुर कभी सोच नहीं सकता, हिंडौन सिटी कभी सोच नहीं सकता।
आज जब एक जमाना था जब हिंडौन सिटी शिक्षा नगरी के रूप में जाता, जाना जाता था, एक जमाना था जब करौली शिक्षा नगरी के रूप में जाना जाता था। करौली में बच्चे पढ़ने अपन सब जो अपन के माँ बाप या अपन के ताऊ जी या कई बार हम स्वयं करौली गए हैं पढ़ने के लिए, लेकिन आज DS Science Academy ने ये हालात पैदा कर दिए हैं और इतने अच्छी स्थितियाँ बच्चों के लिए दी है कि बच्चे आज अन्यत्र से गंगापुर सिटी आ रहे हैं। आज गंगापुर सिटी वासियों के लिए ये बहुत गौरव का विषय है। हमारे व्यापारियों को, हमारे जो आसपास के क्षेत्रों को रोजगार मिल रहा है और यहां उनका भविष्य निर्माण हो रहा है। निश्चित रूप से यह प्रक्रिया दोहराई जाती रहेगी। और आज इस मंच के माध्यम से मैं 2023 के यदि परिणाम, जैसे आशुतोष सर बता रहे थे, 2023 के परिणामों पर आप जब उनको देखोगे ना, जब आप ये देखोगे कि ऑल इंडिया की एक अंक में रैंक, यानी रैंक 1 से लेकर रैंक 9, क्या संभव है? उस 2023 में गूगल पर सबसे ज्यादा सर्च किए जाने वाला शहर गंगापुर सिटी होगा। इस बात को लिख लो, ये परिणाम आने वाले हैं। आपको मैं कभी हारने नहीं दूँगा, आपके विश्वास को मैं कभी डगमाने, डगमगाने नहीं दूँगा। जो विश्वास आपने इस संस्था पर किया है, उस विश्वास पर खरा उतरने के लिए मैं और मेरी पूरी टीम हमेशा दिन रात चौबीसों घंटे जब कभी जरूरत होगी, हर स्थिति में किसी भी परिस्थिति का मुकाबला करने के लिए हम कंधे से कंधा मिला करके आपके साथ खड़े हुए हैं। अगर कोई बालक आपका कक्षा 12 के साथ सेलेक्ट नहीं हो, चिंता मत करना, चिंता मत करना, क्योंकि हमें पता है अगर ये बच्चा 12वीं के साथ सेलेक्ट नहीं हुआ है तो मेरे पास एक वर्ष और है, और उस वर्ष जो उसके साथ मेहनत की जाती है, टारगेट के बच्चों के साथ जब हम मेहनत करते हैं ना, तो मेहनत भी शर्मा जाती है सर। एक एक टॉपिक को पहले रिवाइज करना, रिवीजन करके इसको दोबारा टेस्ट लेना, टेस्ट में क्या उसकी कमी रह गई है उस कमी को बताना और उस कमी के ऊपर 20 क्वेश्चन और करवाना, ताकि वह जो गलती उसने की है वह गलती उसकी मेन परीक्षा में न हो। इस छोटी छोटी चीजों का हम लोग ध्यान रखते हैं। कक्षा 12 के साथ जो बच्चे पढ़ने आ रहे हैं उनको पूरे सिलेबस को बहुत अच्छे से पुनः करवाया जा रहा है। आप इस बात के लिए निश्चिंत हो जाओ। और DS Science Academy ने जो, अ, इस गंगापुर सिटी को शिक्षा नगरी बनाने में जो अपना, अ, योगदान दिया है, यह केवल इलेवन ट्वेल्थ के लिए नहीं है। मैं आपको बताऊँ, छोटी कक्षाओं में जो सबसे बड़ी जो कमी जो यहां देखी जाती थी ना, एक बच्चे को लैंग्वेज जो सीखी जा सकती है, उसमें जो संस्कार डाले जा सकते हैं, वो सब चीज छोटी कक्षाओं से होती है। और छोटी कक्षाओं का लेवल हमारे यहां बिल्कुल गिरा हुआ रहा है।
मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है इस बात का। और मैं आपको इस कमी को पूरा करने के लिए मैंने अभी जो बचपन स्कूल डाला है उसमें पूरी फैकल्टीज साउथ की रखी है, यानी जितनी हमको इंग्लिश आती है उतनी उनको हिंदी आती है। अब बच्चे का जब कन्वर्सेशन होगा तो निश्चित रूप से उसकी जो फ्लुएंसी होगी इंग्लिश में, और मैं दावे के साथ कहता हूं अगर बच्चा अगर केवल इंग्लिश में फ्लुएंट है ना और कुछ भी नहीं है, तो वह अपने करियर को बहुत अच्छे से जी सकता है। मैं आपको एक चीज और बता दूं यहां कि बच्चा, आप कई बार सोचते हैं कि क्या बच्चे का सिलेक्शन नहीं हुआ तो क्या जिंदगी का एंड हो गया? नहीं, ये यहां जो फैकल्टी बैठी हुई है ना, जो ये केवल एक सब्जेक्ट या कई बार उससे आधा सब्जेक्ट पढ़ाती हैं। मैं कई ऐसे टीचर्स को जानता हूं जिनकी क्वालिफिकेशन केवल कक्षा बारह है और वह राष्ट्रीय स्तर के इंस्टीट्यूटों में पचास पचास लाख का पैकेज ले रहे हैं, केवल किस बात की वजह से? क्योंकि उनका एक सब्जेक्ट बहुत अच्छा है। चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती, सफलता असफलता के पीछे दौड़ने की जरूरत नहीं होती। ये जीवन एक अलग तरह की चीज होती है। अगर बच्चे का एक सब्जेक्ट भी पावरफुल हो गया ना, तो जो आप सोच रहे हो कि वह गवर्नमेंट जॉब लग के पचास हजार या एक लाख रुपए कमाए, हो सकता है आपका वही बालक पर मंथ पांच लाख रुपए भी ले रहा होगा। कभी चिंता नहीं करना ना लाइफ में। और अगर मुझे लगा कि वह बालक में योग्यता एक सब्जेक्ट अच्छा है, तो उसको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, ds के दरवाजे उसके लिए हमेशा खुले हैं। ऐसे विद्यार्थियों के लिए हम, हम हमेशा तैयार रहते हैं। तो मैं आपसे ये अनुरोध करूंगा कि अगर आपको लगे कि कोई बालक प्रतिभावान है, आज इस मंच के माध्यम से अगर आपको लगे कि इस बालक में कुछ प्रतिभा है, तो निश्चित रूप से आप किसी भी गार्जियन को, किसी को भी अपना इंस्टीट्यूट समझ करके उसको प्रेरित करना कि उसको DS Science Academy में प्रवेश दिलाना। मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि आपका भरोसा उस, उस गार्जियन के प्रति और बढ़ेगा और निश्चित रूप से उसको उसके अपेक्षित परिणाम तक हम पहुंचाएंगे। चूंकि भाषण बहुत लंबा हो गया है तो मैं, अ, नाश्ते की भी व्यवस्था रखी गई है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप जीवन में अपने बच्चे को लेकर के कतई परेशान नहीं होंगे। मैं पुनः कह दूं, जब भी आपको कोई समस्या हो आप संबंधित स्टाफ से मिलिए, किसी से भी मिलिए, यहाँ बहुत सारे लोग होते हैं, आप नोट करा दीजिए, वह नोट करेंगे और उस पर तब तक हम लोग विचार करते हैं, तब तक उसके पीछे पड़ते हैं जब तक उसमें वह कमी सुधर नहीं जाती। ऐसे पचासों विद्यार्थी, पचासों गार्जियन इसमें बैठे होंगे जो कमी बता करके गए थे और हमने अप टू डेट रेक्टिफाई कर दिया उसको। धन्यवाद।
और इसी कड़ी में कुछ मिनट के साथ ही सही, लेकिन मैं अपने एचओडीज महानुभावों का एक बार चाहूंगा आपके सामने उद्बोधन हो और फिर जल्दी से हम नाश्ते की तरफ आगे बढ़ेंगे। श्रीमान दीवान फौजदार साहब का मंच में स्वागत है। फिजिक्स फैकल्टी हैं, फिजिक्स एचओडी हैं, नीट डिपार्टमेंट के श्रीमान दीवान फौजदार साहब।
माँ शारदे के चरणों में नमन।
मंच पे उपस्थित DS Science Academy के director sir, academic head sir, सभी एचओडीज महानुभाव और सभी मेरे साथी फैकल्टी मेंबर्स और सभी मेरे प्यारे विद्यार्थियों के अभिभावक। सबसे पहले सभी अभिभावकों का इस DS साइंस इंस्टीट्यूट के प्रांगण में बहुत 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 अभिनंदन। और पहली बार आपसे मिलने का जो सौभाग्य प्राप्त हुआ उसके लिए अपने आप को बड़ा खुशकिस्मत समझते हुए दो बातें आपके सामने रखना चाहूंगा। मेरे बारे में थोड़ा सा आपको बताऊं, मैं दीवान फौजदार फिजिक्स पढ़ाते हुए सत्रह अठारह साल हो गए। सीकर में पढ़ा रहा था, सीकर से बाहर जाना ही नहीं हुआ। सीकर के जितने भी, मेरे को नहीं आ, लगता है कि कोटा के बाद में, एलन कोटा के बाद में अगर सबसे अच्छा कहीं पे भी अगर एजुकेशन का हब है वो सीकर है। तो सीकर के जितने भी अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट्स हैं उन इंस्टीट्यूट में एज ए एचओडीज काम करने का मौका मिला। और अब मेरे सामने एक बड़ा सा यक्ष सा प्रश्न आ जाता है कि इतना बड़ा एक एजुकेशन का एक एम्पायर जहां सत्रह साल गुजारे, बच्चों का बहुत प्यार प्राप्त किया, अभिभावकों का बहुत प्यार प्राप्त किया, और इंडिया में ऐसा कोई मेडिकल कॉलेज नहीं होगा जहां हम जाएं और बच्चे हमारे पैर नहीं छुएं, ऐसा अपने आप को गौरव प्राप्त किया। मैं मैं बारे, बारे में थोड़ा सा बताना चाहूं आपको। जब मैं कोटा से मैंने इंजीनियरिंग किया था, इंजीनियरिंग करने के बाद में मेरा सपना था कि मैं आईपीएस बनूं। शुरू से जब मैं इंजीनियरिंग करता था तो मेरे ऐसे सपनों में ये होती थी कि मतलब ऐसे लाइफ स्टाइल है यार, क्या लगता है यार, क्या पुलिस की वर्दी बगल में रिवॉल्वर चलता है, जब क्या धमाकेदार, बहुत ऐसा ऐसा सोच थी। मैं था, मेरा रूममेट अजयपाल लांबा था जो अभी जयपुर का कमिश्नर लगा हुआ है। हम दोनों एक ही कमरे में रहते थे।
चार साल साथ रहे, रूममेट भी रहे, क्लासमेट भी रहे। तो अजय पाल तैयारी करने के लिए दिल्ली चला गया, मेरे को जाना था। तो कोई ऐसी घटना घटित हुई कि वो कोई गांव में भैंसों को पानी पिलाने के लिए वो ट्यूबवेल लगाते हैं, कोई पंखा नीचे लगा हुआ था, उसमें पिताजी उसमें ऐसे कोई काम कर ऊपर से गिर गए थे। तो पाँच छः महीने वो आगरा हॉस्पिटलाइज रहे, तो मैं उनके साथ रहा। तो उस साल वो ऐसा ही खराब हो गया। तो मैंने कहा अजय पाल से मैंने तू रूम वूम देख ले, इस साल तो तू तैयारी कर ले, अगली साल आऊंगा। कोचिंग वोचिंग का वो टाइम निकल गया था। उसी टाइम पे ये सीएलसी के जो डायरेक्टर हैं श्रवण चौधरी जी, ये मेरे सीनियर थे कॉलेज के। तो सीएलसी की अलवर में एक ब्रांच लॉन्च हुई थी, तो उसका उद्घाटन था। तो बॉस, बॉस बोलते हैं सीनियर को, तो बॉस ने कहा कि यार तू पास का ही है तो आ जाना उद्घाटन में। मैं चला गया ऐसे। तो बॉस ने बोला कि अभी तू तो तैयारी करने बाद में जाएगा, दो तीन महीने, एक, एक दो महीने जब तक घर पर है, जब तक बच्चों को पढ़ा ले तेरा भी टाइम पास हो जाएगा। और ऐसे ही, ऐसे ही कोई वो ये नहीं था कि लाइफ का ये विजन नहीं था कि भाई अपने को एक फिजिक्स फैकल्टी बनना है कि क्या बनना है, कोई डिसाइडिंग नहीं था, केवल ये था कि यूपीएससी की तैयारी करनी है। तो ऐसे ही बस मजे में चौक पकड़ा और ऐसे चला गया मैं तो पढ़ाने। पढ़ाने गया, एक पाँच सात दिन दस दिन बाद बच्चों का एक बड़ा ऐसे अच्छा इंटरेक्शन सा होने लगा, मेरे को भी अच्छा सा लगने लगा, बच्चों का ऐसा प्यार से होने लगा। तो आप सही बता रहा हूँ कि ना, एक दो महीने बाद में मेरा जो खुद का जो टारगेट था यूपीएससी का वो करने का मेरा चेंज हो गया। और मैंने फिर ये डिसाइड कर लिया कि यार अब तो ना पढ़ाएंगे ही। फिर दिमाग में ये बात हुई, मैं अगर आईपीएस बनूंगा तो अकेले बनूंगा, लेकिन जब मैं पढ़ाऊंगा तो पता नहीं कितने आईएएस और आईपीएस बना दूंगा, तो इससे बड़ी मेरे लिए क्या बात होगी। तो एक तो देखो लाइफ में क्या होना होता है, आप क्या सोच रहे हो और कहां से क्या ट्विस्ट हो जाता है उसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। बस ये है कि आपने जो, जो भी चीज चूज कर ली उसमें आपको सुपर स्पेशलाइजेशन हासिल होना चाहिए। तो बस पढ़ाना शुरू किया। उसके बाद सीकर, सीकर में सीएलसी हेड ऑफिस था, तो वहां पर बॉस ने सीकर बुला लिया और वो खुद फिजिक्स पढ़ाते थे, उन्होंने पढ़ाना छोड़ दिया और वो ऐसे गांव में माहौल बना के जैसे आप सब बैठे हो राज तो लगा अब मेरा उत्तराधिकार ये है और ये ऐसे करके। तो दो एक साल सीएलसी में पढ़ाया। तो हम चार साथी थे, मैं, प्रदीप बुढ़ानिया सर, राजेश कुलेरी जी और ये। तो कोई वैसे वैचारिक मतभेद हो गया था, तो गुरु कृपा कैरियर इंस्टीट्यूट की स्थापना हुई, जिसका मैं फाउंडर मेंबर था। और आज राजस्थान में गुरु कृपा कैरियर इंस्टीट्यूट एलन के बाद सेकंड नंबर पर नीट का सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है। तो गुरु कृपा कैरियर इंस्टीट्यूट के अंदर दस साल एच एच ओ डी काम किया। शुरुआती दौर में तो आईआईटी भी हम पढ़ाते थे, नीट भी हम पढ़ाते थे, सब कोई बच्चे कम हुआ करते थे, तो जब इतने पैसे नहीं थे क्योंकि खोला ही खोला था जीसीआई को, तो शुरुआती दौर में तो आईआईटी भी पढ़ाया, नीट पढ़ाया, लेकिन बाद में फिर थोड़ा हमारे पास जो स्ट्रेंथ है वो मेडिकल की ज्यादा बढ़ने लगी। मेडिकल के रिजल्ट जीसीआई के बहुत अच्छे आने लगे। जब मेडिकल में बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ बढ़ने लगी और फिर थोड़ा सा ये फील किया कि अगर नीट के अंदर अगर सबसे बड़ा सिलेक्शन में अगर कोई अवरोध पैदा करता है तो वो है फिजिक्स। बच्चों के दिमाग में एक फोबिया रहता है, नीट के बच्चों के दिमाग में फिजिक्स का एक बहुत बड़ा फोबिया रहता है। तो वहां से डिसाइड किया कि यार केवल और केवल हम नीट संभालेंगे, बच्चे भी हमारे पास नीट के बहुत ज्यादा हो गए, तो कुछ दिन तो आईआईटी पढ़ाया, उसके बाद पूरा पूरा हंड्रेड परसेंट डिवोशन नीट के लिए किया। और नीट में जो फोबिया था बच्चों का, नीट में जो बच्चों का जो फोबिया होता है फिजिक्स का, ऐसे डर लगता है। फिजिक्स एक ऐसा टर्निंग पॉइंट पर लाके रखती है नीट के बच्चे को, या तो बहुत अच्छी रैंक प्रोवाइड करा देती है अगर फिजिक्स अच्छी है तो, और या उसका सिलेक्शन रोक देती है, बिल्कुल एक टर्निंग उसका रोल प्ले करती है फिजिक्स। तो वहां से दिमाग में ये बात आई यार कि अब टीचर तो इस इंडिया में बहुत है, और जो फिजिक्स का जो यूनिट है, मान लो जैसे कोई साइंस का आदमी बैठा हो, पहले इलेक्ट्रोस्टैटिक्स होती है, या फिर कोई मान लो कोई यूनिट है काइनेमेटिक्स की होती है, वेक्टर होता है। मैंने कहा यार उसमें जो फॉर्मूला लिखा हुआ है वो तो जैसा मैं बताऊंगा वैसा ही सारे और टीचर्स बताएंगे। भाई ये तो है नहीं कि नहीं मैं इसमें तोप सिंह फिजिक्स का फैकल्टी हूं इसलिए ये फॉर्मूला के क्यू वन क्यू टू बटा आर स्क्वायर नहीं होता, इसका होल स्क्वायर होता है, ऐसा तो हो नहीं सकता। इसका मतलब अपनी टीचिंग में कुछ ऐसी स्किल लाई जाए जिससे बच्चों को फिजिक्स जो है वो एक आर्ट का सब्जेक्ट लगने लगे, तब तो माने कि यार आ, आपका सपना पूरा हो रहा है। और उसके पीछे भी एक छोटी सी घटना है, तो मैं उमेश सर से और आशुतोष सर से निवेदन करना चाह रहा हूं, इन्होंने मेरे को छह सात मिनट ही दिए, मैंने दस मिनट तक कहानी चल जाएगी भाई, इसलिए उसके लिए सॉरी। तो इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा एक लॉजिक है, बताता हूं मैं आपको। मैं एक बार उज्जैन महाकाल के दर्शन करने, दिवाली की हमारी छुट्टी हुई, मैं सीकरी पढ़ा रहा था, उज्जैन महाकाल के दर्शन करने गए हम। तो जैसे ही हमने कोटा से झालावाड़ आया, झालावाड़ जैसी क्रॉस किया, मैं था, मेरी मिसेस थे, मेरे दो बच्चे थे, तो झालावाड़ क्रॉस होते, रियली बता रहा हूं, देखो घटना, इस घटना से एक ऐसी इंस्पायरेशन मिला। तो हमने एक ढाबे पे रुके, वहां चाय पी। चाय पी तो भाई साहब एक छोटा सा बच्चा था, उसने हमको चाय बना के दी।
अब चाय बना के दी तो उस चाय के अंदर चीनी बहुत ज्यादा डाल रखी थी भाई साहब, उसने उसको चाशनी बना रखा। अब जैसे हम पीने लगे तो ऐसे ही जैसे झंझलाहट से नहीं आती क्या मुझे, अरे यार क्या तूने मूड खराब कर दिया, क्या चाय बनाई है। उस बच्चे ने कुछ नहीं बोला भाई साहब, वो कप लिए और वो दोबारा गया और उसका जो मालिक बैठा था उसने थोड़ा सा हल्का सा डांटा कि अरे कैसी चाय बनाई है। उसने दोबारा चाय बनाई बढ़िया अदरक वदरक डाल के, और ये हमने चाय ली, फिर चाय भी बढ़िया बनाई पी ली। फिर हमने पैसे देने लगे, मैंने कितने पैसे हो भैया? उसने कहा कि जो कि चार चाय कितनी, चार तो पहले बन गई और चार बाद में बना दी, टोटल चाय कितनी होगी, आठ। तो उसने केवल हमसे चार चाय के पैसे लिए। मैंने कहा यार तू तेरी चाय तो आठ बनी है, तेरे पहले चीनी ज्यादा डाल दी भाई, गलती तो हमारी है कि हमने पहले नहीं कहा तेरे से कि हम कम चीनी की चाय पीते, तो तू पेमेंट चार का ही क्यों ले रहा है? तो छोरे ने क्या बोला कि सर देखो, कस्टमर सेटिस्फैक्शन भी कोई चीज होती है। छोटा सा बच्चा कि उसने एमबीए नहीं किया कभी, उसने कहा कस्टमर सेटिस्फैक्शन भी तो कोई चीज होती है। तो फिर उज्जैन महाकाल के हम दर्शन करके आए, वापस सीकर आ गए, तो दिमाग में एक बात घूमती रही। तब तक हमारी जो स्ट्रेटजी थी, स्ट्रेटजी जो थी पढ़ाने की, वो ये थी, अच्छे बच्चों को, जो अच्छे बच्चे होते थे, जिसकी रैंक बहुत अच्छी आ रही है, जिसके मार्क्स ट्वेल्थ में बहुत अच्छे हैं, जो टेंथ से इलेवेंथ में फाउंडेशन में बहुत अच्छे, बहुत अच्छे अच्छे बच्चे हैं, उन पर तो हम ध्यान दे लेते थे, हमको पता रिजल्ट तो इसी में से प्रिपेयर होना है, बाकी बच्चों को ध्यान नहीं देते थे। अधिकतर कोचिंग इंस्टीट्यूट का ये स्ट्रेटजी होती है। तो वहां से मेरे दिमाग में काम किया कि यार कि अगर हम टीचर हैं और हम फिजिक्स पढ़ा रहे हैं तो हमारी फिजिक्स ऐसी होनी चाहिए, हमारे फिजिक्स का एक्सप्लेनेशन ऐसा होना चाहिए जिसमें जीरो से लेकर जो टॉप क्लास तक का बच्चा है उसको एक जैसा समझ में आना चाहिए। उसके लिए हमने अपनी स्ट्रेटेजी चेंज की। रात को पांच पांच छह छह घंटे बैठते थे, इस बात को सोचते थे कल एक्स टॉपिक पढ़ाना है, उस एक्स टॉपिक पे क्या क्या प्रॉब्लम फ्रेम हो सकती है, उस टॉपिक का हमको कहां से इनिशिएशन करना चाहिए और उसको कहां पर फिनिश करना चाहिए। कसम से झूठ नहीं बोल रहा, एक साल बाद में बच्चों का फीडबैक आया कि सर इससे बाहर कुछ हो ही नहीं सकता। तो इस सोच और इस विजन के साथ पढ़ाना स्टार्ट किया और पंद्रह सोलह साल में बच्चों का ऐसा प्यार और ऐसा दुलार जो मिला, वही हमारे एक एनर्जी का सोर्स है। तो उसके बाद क्या है कि जब कोरोना के बाद में या थोड़ा सा पहले उमेश सर के बारे में सुना, आशुतोष सर ने बताया और कई सारे लोगों से जब पता चला कि भाई एक ऐसा एनर्जेटिक डायरेक्टर जो जिसका लाइफ का एक विजन है कि एक ऐसा सिस्टम डेवलप करना जो कि अपने आप में एक अद्भुत हो, तो वहां से बहुत सारी चीजें होती हैं। कोई भी एक अच्छी फैकल्टी आती है तो ऐसा नहीं है क्योंकि भाई देखो, जब मेरी <laughs> शादी हुई थी तो मेरे जो सास थी उसने पूछा कि छोरा क्या करे, कि मास्टर है, वो भी प्राइवेट स्कूल में।
तो उन्होंने कहा कि प्राइवेट स्कूल में मास्टर है, बाकी शादी हमारी लड़की थे कैसे कर दें। लेकिन उनको ये नहीं पता था कि कोचिंग फील्ड का जो टीचर होता है उसका पैकेज 40 लाख, 50 लाख, 60 लाख, पांच हजार, पांच लाख रुपए महीने। तो ये क्या है, उस टाइम तक लोगों के दिमाग में बात नहीं होती है। तो एक अब सोचो इतना बड़े पैकेज का कोई आदमी अपॉइंट करेगा और इतने पैकेज का अगर आदमी एक अच्छा सा अपना सिस्टम छोड़ के किसी दूसरे सिस्टम में अगर जाएगा तो उसके बीच में कितनी पहले कितनी खतरनाक बॉन्डिंग हुई होगी, या उसने उसको कितना परखा होगा, या उसने उसको कितना परखा होगा। इस सारी कहानी के बाद में जाकर ये अपॉइंटमेंट होता है कि हम इस इंस्टीट्यूट में पढ़ाएंगे। तो मैं आपसे एक ही बात ये विश्वास दिलाता हूं, मेरी मेरी नहीं, मैं से मेरे जो जितने भी साथी हैं, मतलब जब हम सीकर छोड़ के जब यहां आए होंगे तो इसका मतलब हमारे दिमाग में भी कोई ना कोई एक विजन होगा ही होगा। ऐसा तो है नहीं कि हम एक, एक साल पढ़ा लिए दोबारा भाग गए और एक छह महीने पढ़ा लिए और भाग गए। अगर भागते तो आते ही क्यों, क्योंकि हम तो वहां सेट थे। अगर आपको मैं आपको एक बात बता रहा हूं कि आप सोच रहे होंगे सर क्या बोल रहे हैं, आपका कोई भी जानकार वो सीकर पढ़ने गया हो, चाहे उसका सिलेक्शन हुआ हो चाहे नहीं हुआ, कोई भी आपका रिश्तेदार जो कि केवल सीकर पढ़ने गया हो, मैं पूछना कि दीवान सर को जानता है कि वो फिर अपने आप आपको फीडबैक दे देगा। तो जब हमारे इतनी अच्छी वहां रेपुटेशन थी और हम ये तो है नहीं एक साल के लिए छोड़ के आएंगे, इसके मतलब हमारे बीच में कुछ खतरनाक बॉन्डिंग हुई होगी, एक सपना देखा होगा कि भाई आ, इस संभाग में, क्योंकि मैं भी यहाँ नियर, नियर बाई भरतपुर का ही रहने वाला हूं, मेरे दिमाग में भी बड़ी खुनक रहती थी कि यार यहाँ का बच्चा सीकर जा रहा है, शेखावाटी में जा रहा है, क्यों ना हमारे बच्चों को वहीं रोका जाए। तो एक कुछ ना कुछ तो दिमाग में हमारे के हमारे में बात होगी। उसी सोच को लेकर एक सपना पाला है कि DS Science Academy नहीं, DS साइंस इंस्टीट्यूट एक, एक इंस्टीट्यूट है ये, और एक institute pure for IIT and NEET के लिए, जिसके परिणाम इतने अद्भुत होने वाले हैं कि भाई देखो रिजल्ट ही एक ऐसा, मैं मेरी कितनी बढ़ाई कर लूं उससे कुछ नहीं होने वाला, कोई विश्वास नहीं करता है। रिजल्ट ही एक ऐसा मैग्नेट होता है जो कि आपको इस इंस्टीट्यूट के लिए अट्रैक्ट करेगा। तो रिजल्ट के लिए सबसे पहले मैं आपको आज ही एक बहुत बड़ी बात, आज बहुत बड़ा चैलेंज आपके सामने बता देता हूं, और अगर वो जो जिन बच्चों का नाम ले रहा हूं उनके गार्जियन हो तो मेरे को हाथ खड़ा कर। उससे पहले मैं थोड़ी सी आपके एक, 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 एक लाइन की बात और कहना चाहता हूं। अमिताभ बच्चन जो था, अमिताभ बच्चन जब उसकी फिल्म इंडस्ट्री के अंदर, अ, शुरुआत हुई थी तो उसका सबसे पहला जो रोल था अमिताभ बच्चन जी का वो था गूंगे का रोल था, यानी कि फिल्म में उन्होंने गूंगे का रोल किया था। तो जब अब अमिताभ बच्चन किस पर आता है, कौन बनेगा करोड़पति पर, केबीसी पर आता है अमिताभ बच्चन। तो उससे एक दिन अमिताभ बच्चन से एक पत्रकार इंटरव्यू ले रहा था, और इंटरव्यू ले रहा था अमिताभ बच्चन से पूछ रहा था कि अमिताभ जी एक बात बताओ, जब आपने हीरो का रोल प्ले शुरू किया था, जब आपने गूंगे, गूंगे का रोल प्ले किया था, वो आपकी पहली पिक्चर थी, तो कैमरा फेस करते समय शुरुआत में ज्यादा डर लगता था कि अब आप केबीसी कौन बना करोड़पति के कैमरे को फेस कर रहे हो, अब ज्यादा डर लगता है। तो अमिताभ जी ने एक बहुत गहरी बात बोली कि जब मेरी शुरुआत थी डर नहीं लगता था, इसलिए डर नहीं लगता था कि उस सिनेमा हॉल के अंदर जो टिकट खरीदता था वो मेरे नाम से नहीं खरीदता था, वो दूसरे कलाकारों के नाम से खरीदता था। लेकिन अब ज्यादा डर लगता है क्योंकि सिनेमा हॉल के अंदर कोई भी आदमी टिकट खरीदता है अमिताभ बच्चन के नाम से खरीदता है। इसलिए अगर हमसे कोई पूछा जाए जब आपने पढ़ाना शुरू किया था उस टाइम ज्यादा डर लगता था कि इतने साल के बाद अब ज्यादा डर लगता है, तो मेरा जवाब यही होगा, जब हम शुरुआत की थी हमको डर नहीं लगता था कि कोई भी बच्चा हमारे नाम से नहीं आता था। अब डर लगता है कि बच्चे अब जब हम पे इतना अच्छा फेद करते हैं तो अगर उन बच्चों को हमने रिजल्ट प्रोड्यूस नहीं किया तो हमारे सिनेमा हॉल के अंदर टिकट खरीदना बंद हो जाएगा। इसलिए अब ज्यादा डर लगता है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि ये इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट का डायरेक्टर, इंस्टीट्यूट का एकेडमिक हेड, यहां की पढ़ाने वाली फैकल्टीज, उन सब के दिमाग में एक ही विजन है। इस पांडाल में जितने भी बच्चों के गार्जियंस बैठे हैं उन सबको मेडिकोज और आईआईटीएन बनाना है। इसका मतलब आपके बच्चे सेफ हैंड्स में, सुरक्षित हाथों में हैं। और जब बच्चा सुरक्षित हाथों में होता है तो उसके लिए उसका जो फैकल्टीज होती है उसके दिमाग में 24 आवर्स एक ही बात होती है कि कौन सा नया प्लान दिया जाए, किस स्ट्रेटेजी से इनको पढ़ाया जाए, कैसे बच्चों को मोटिवेट किया जाए जिससे कि इनको अपने लक्ष्य तक पहुंचाया जाए। उसके लिए देखो मैं आपको एक, आ, आ, आने वाले दिनों के रिजल्ट की एक छोटी सी मिसाल पेश करके बताता हूं। हमारे पास नीट का एक टारगेट का एक बैच है, उसमें 30 ही बच्चे हैं। अभी इस साल चालू किया, 30 बच्चे हैं। और मैं आपको पहले ही आपको एक चैलेंज दे रहा हूं, उस बैच में 30 में से 15 बच्चा एमबीबीएस में सेलेक्ट होगा, जिसमें एसटी की फर्स्ट रैंक और 700 प्लस के 3 या 4 बच्चे होंगे। और मैं जिन जिन बच्चों के गार्जियंस का नाम ले रहा हूं वो यहां हो तो प्लीज हाथ खड़ा कर देना। श्रेया के आ, कोई मम्मी पापा है क्या? हाँ, श्रेया हमारी बहुत अच्छी बिटिया है, श्रेया है। राशि के कोई है क्या? हाँ, राशि है। मुस्कान के, मुस्कान, कनक के, कनक के कोई मम्मी पापा आया है क्या? नहीं। भुवनेश का कोई गार्जियन बैठा है क्या? आशा मीणा का कोई गार्जियन बैठा है क्या? आ, अनीश का कोई गार्जियन बैठा है क्या? अमनदीप मीणा का, मानसी का, इन जो, जो सारे बच्चों का जितना मेरे को नाम दिया है, 15 बच्चे हमारे सेलेक्ट होंगे, जिसमें से हमारा जो है 700 प्लस में हम 3 या 4 बच्चे देंगे और फर्स्ट रैंक एसटी की देंगे। ये हमारे इस साल का टारगेट है। हम ये चाहते हैं कि गार्जियंस आपका प्यार और ये बना रहे और DS साइंस इंस्टीट्यूट के लिए हम भगवान हमको इतनी शक्ति दे के हम हमारे टारगेट में सफल हो। Thank you.
दीवान सर का बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार जोरदार तालियां दीवान सर के लिए। मैं इस कड़ी में एक छोटी सी गुजारिश करना चाहूंगा, जो इस सेमिनार का एक बहुत अहम हिस्सा है। आप अभिभावकों में से कुछ अभिभावकों को हम इस महत्वपूर्ण मीटिंग में सुनना चाहेंगे। एक साल में एक क्लास की केवल एक ही मीटिंग होनी होती है। हमने ये प्लान बनाया अगली साल हम फिर केवल एक ही मीटिंग रख पाएंगे एक क्लास की। आज के इलेवेंथ के बच्चों की मीटिंग थी, टारगेट बैच के बच्चों की मीटिंग थी। तो आप में से तमाम अभिभावकों में से एक खास पर्ची मेरे पास अरविंद सर लेकर आए हैं और मैं चाहूँगा उन गार्जियन का एक बार यहाँ स्टेज पर वो आएँ और अपने अनुभव शेयर करें, हमें ऊर्जावान करें। गर्वित के पापा श्रीमान संतोष सिंघल सर यहाँ पर बैठे होंगे। एक बार स्टेज में आपका जोरदार तालियों के साथ मैं स्वागत करना चाहूँगा। श्रीमान संतोष सिंघल सर एक बार स्टेज पर आएँ और मैं चाहूँगा कि आपके अनुभव हमें सुनने को मिलें, हमारे अभिभावकों को सुनने को मिलें, ताकि हम और ऊर्जावान हो सकें, हम अपनी मेहनत में आगे की दिशा में और अच्छे से काम कर सकें, बढ़ सकें। तो श्रीमान संतोष सिंघल साहब का स्टेज में एक बार स्वागत है।
आदरणीय DS इंस्टीट्यूट के डायरेक्टर सर श्री उमेश शर्मा जी, उनको मैं बहुत बहुत प्रणाम करता हूँ। एंड एकेडमी हेड आशुतोष जी, उन्होंने सम्मान दिया, उनको बहुत बहुत प्रणाम करता हूँ। अनुभव ऐसे रहे सर कि मेरे दो बालक हैं और क्रिएटिव स्कूल में पढ़ते थे। नींव उनकी वहीं से रखी गई थी और एक नाइन्थ में था, एक टेंथ में था। नाइन्थ में बच्चे का नाम था पर्व सिंघल, टेंथ वाले बच्चे का नाम था गर्वित सिंघल। जैसे सर ने बताया कि कोरोना काल में बड़े बड़े इंस्टीट्यूटों में काफ़ी प्रॉब्लम हो गई थी, तो सेम यही प्रॉब्लम उस इंस्टीट्यूट में भी हुई थी क्रिएटिव में, कि उस टाइम क्या सब जगह ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो गई थी, तो प्रॉपरली बच्चे का जो अटेंशन था वो डिस्टर्ब होने लग गया था। कई बार मैंने कोशिश भी की, स्कूल में भी गया मैं, मैं कि सर मुझे ऐसा लग रहा है कि स्टडी में ज़्यादा अच्छा मज़ा नहीं आ रहा मेरे को और बच्चे परेशान हो रहे हैं, बट उन्होंने उसको बड़ा लाइटली ले लिया, मतलब ऐसा मोटो नहीं बनाया कि अगर ऐसा हुआ तो आगे हमारा क्या होगा। सिक्स मंथ ऐसे ही निकल गए। आफ्टर उन्होंने ऑनलाइन क्लासेस शुरू की, बट सर ने बताया था कि कई इंस्टीट्यूटों से पेमेंट प्रॉपर नहीं आ रहा था, तो टीचर्स को भी पढ़ाने में वो इंटरेस्ट नहीं था। तो अल्टीमेटली ये फैसला हुआ कि अपन अगले साल बच्चों को कहीं शिफ्ट करेंगे। अच्छा, मैं खुद मेडिकल मार्केट में हूँ, संतोष कुमार सिंघल नाम है मेरा, और मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव का काम करता हूँ। तो एक मोटो था मेरे दिमाग में कि मैंने तैयारी की थी और मैं डॉक्टर नहीं बन पाया, तो था दिमाग में कि मैं नहीं बना तो इसको तो बना के छोड़ूंगा बालक को, ऐसा सेटअप था मेरा। तो जब वो पैदा हुआ था उसी दिन मेरा मोटो था कि टेंथ तक मुझे गंगापुर पढ़ाना है, आफ्टर फिर मुझे एलन में शिफ्ट कर देना है। फिक्स मोटो था, कोई चेंज नहीं था, फिक्स प्लान था। और जब वो टेंथ में था तो लगभग सितंबर अक्टूबर में मैंने उसका एलन का पूरा फीस भी जमा करा दिया, क्योंकि दिमाग में था ही नहीं इतना, डीएस था, डीएस से तो मैं बहुत कोसों दूर था, क्योंकि जो क्रिएटिव में जितने भी PARENTS हैं मोस्टली डीएस के फेवर में नहीं थे शुरू से। मेरे को भी ऐसा बताया गया था कहाँ डीएस में जा रहा है यार, इतना बढ़िया तू टेंथ यहाँ पढ़ और इलेवंथ फिर अपना एलन करना, तो दिमाग में था ही नहीं डीएस। तो तो जब एडमिशन हो गया उसका एलन में, उस टाइम मैं बालक का क्वेश्चन था, जैसे वो भी मेरे से मिस्टेक हुई थी कि जब फाउंडेशन में बालक पढ़ता है तो कहते हैं ना कि यार अब तो बोर्ड की एग्जाम आ गई, तो मेरे दिमाग में भी था, मैंने कहा तेरी बोर्ड की एग्जाम आ गई, तू कहाँ भी एलन में तो तेरा एडमिशन तो हो गया, लेकिन एग्जाम देने के बाद तुझे एलन भेजेंगे। तो मैंने छः जून का बैच उसमें सेलेक्ट किया था कि छः जून से पहले पहले बोर्ड की एग्जाम हो जाएंगी, तो बालक बोर्ड की एग्जाम भी इजीली दे लेगा और आगे तैयारी भी इजीली करेगा। आफ्टर कोरोना के कारण वो एग्जाम में पोस्टपोन होती रही और कुछ ऐसा रहा कि बोर्ड की एग्जाम कैंसिल होने के चांस है, कुछ ऐसा था। उस बीच में ही सबसे बढ़िया काम DS साइंस इंस्टीट्यूट ने किया कि एक ट्रायल जो कोचिंग होती है इलेवेंथ के बच्चों के लिए स्टार्टिंग में पंद्रह बीस दिन की, वो उन्होंने ऐसे ही स्टार्ट की थी सब बच्चों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट। अब भाई मैं बनिया हूँ <laughs> तो मेरे दिमाग में एक सिस्टम था कि मैं क्या अपन ने एलन में तो एडमिशन कराई दिया, फीस जमा कराई दी, अब ये टाइम बेस्ट जो हो रहा है क्यों ना पंद्रह दिन की इनकी कोचिंग अपन को ले ली जाए, ले लेनी जाए। तो मैंने बच्चे से कहा कि मैंने कि यार फ्री में पढ़ा रहे हैं, क्या दिक्कत है, तू जाएगा तो तेरे को फायदा हो जाएगा, जैसे ही तू क्लास अटेंड करेगा तो ये जो पढ़ा हुआ है तेरे काम आएगा। तो उन्होंने कहा ठीक है पापा जी मैं करता हूँ। तो वो पंद्रह दिन की कोचिंग, यूँ मान लो कि मेरा टर्निंग पॉइंट था, मेरा बच्चे का पूरी फैमिली का लाइफ का टर्निंग पॉइंट था वो, जिन्होंने बारह साल का मेरा अनुभव खत्म कर दिया कि मुझे एलन में जाना था। वो टर्निंग पॉइंट कैसा था कि उन्होंने पंद्रह दिन तक मेरे बालक ने वो क्लास ली और छः जुलाई छः जून को वो वापस एलन स्टार्ट हो गई थी उसकी, तो हमने बंद करवा दी डीएस। मैंने किया अपने को मतलब ही नहीं है डीएस से, तो अपने को तो एलन करना था ना। तो जब उन्होंने एलन की क्लासें स्टार्ट की तो पाँच सात दिन पढ़ने के बाद उनका क्वेश्चन मेरे बेटे ने बोला कि पापा जो मज़ा मेरे को डीएस में पढ़ने में समझ में आ रहा था वो एलन में नहीं आ रहा। अरे मैं ऐसा कुछ नहीं यार, अभी स्टार्टिंग स्टार्टिंग है, मैं डीएस वालों ने पंद्रह के लिए बहुत अच्छा पढ़ाया होगा एडमिशन के चक्कर में, तू दिमाग मत लगा। उनको हमने और पढ़वाया। तो लास्ट में जब वो बोल रहा था कि नहीं पापा आप बैठो आज, तो मैं जब जूलॉजी का एक लेक्चर चल रहा था एलन का, तो मैं साथ में बैठा था उसके, मैं भी देख रहा था उसको, ऑनलाइन चल रहा था उस टाइम क्लासेज। तो वो टीचर बोलता है स्टार्टिंग में कि देखो मुझे पता है आप सब गधे बच्चे हो, ये सेट लैंग्वेज थी उसकी, सब मूर्ख हो, पढ़ाने के बीच में कोई भी मेरे को टोकेगा नहीं, किसी को समझ में नहीं आया तो कोई डाउट नहीं पूछेगा। आफ्टर जब मेरा सेशन पूरा हो जाता है तो आप रात को नौ बजे वो भी व्हाट्सएप पे अपना वॉइस कॉलिंग या मैसेज डाल के क्वेश्चन आप अपने डाउट पूछ सकते हैं। अगर मुझे अच्छा लगा, वो स्टैंडर्ड क्वालिटी का क्वेश्चन हुआ तो मैं उसका आंसर दूंगा, अदरवाइज आप गूगल पर उसको सर्च करें। तो वो मैंने कि यार इतना बड़ा इंस्टीट्यूट और इस टाइप की बातें, मैं कि बालक तो ये तो डिप्रेशन में गया, एकदम डिप्रेस हो गया, डीमोटिवेट हो गया वो। तो मैंने फिर ये पूरा सिस्टम एलन का जो मैनेजमेंट है उसको बताया। उनके साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम फैकल्टी चेंज कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। एक महीने तक ये प्रोसेस चलता रहा, फैकल्टी वैकल्टी कोई चेंज नहीं हुई, कोई सुनवाई नहीं हुई थी। उसमें लास्ट में ये कहा कि आप ऐसा करो दूसरा बैच चेंज कर लो। मैंने कहा बड़े बेवकूफ़ टाइप के आदमी हो आप, दूसरा बैच कैसे चेंज होगा भाई, जो अब इसका चैप्टर निकल गया, अब वापस मैं उसको पहले छः जून से स्टार्ट हुआ, लेट बैच है, इसको और पंद्रह दिन लेट कर दूँ क्या? तो उन्होंने कि नहीं सर, वो, वो इस, हम टीचर को चेंज नहीं कर सकते, वो तो ऐसे ही पढ़ाएगा। आफ्टर फिर अब वो बड़ी एक स्थिति हो गई कि अब हर पेरेंट के साथ ही होती होगी मेरे हिसाब से टेंथ के बाद कि एलन भेजे, आकाश भेजे या, या अपने गंगापुरी रखे। तो मेरे सामने विकट स्थिति थी, ds में मतलब मुझे लेना ही नहीं था और एलन में ऐसे जवाब मिल रहे थे, बड़ा अटपटा सा फीलिंग हो गया, बड़ी टेंशन का विषय हो गया। मैंने सर को एक दिन निवेदन किया कि सर आपकी फैकल्टी साथ मेरे को टाइम दीजिए, मैं थोड़ा सा, तो इन्होंने टाइम दिया मेरे को, इन्होंने बच्चों का टेस्ट भी लिया। तो जो बातें इनसे उन्होंने मेरे को बताई, जो कमिटमेंट हुए थे वो ऐसे थे कि वो लाइफ टाइम कोई इंडिया में तो ऐसा इंस्टीट्यूट नहीं है कि वो ऐसे कमिटमेंट दे दे। और मेरे को मतलब फुली फेथ हो गया। और यहाँ तक कि मैं आपको एकदम बिल्कुल हकीकत बताऊं, उसके बावजूद भी मैंने कहा ये अपने बालक का एक भविष्य का सवाल है, इसमें अपन जैसे जल्दबाजी नहीं करें। तो मैं सबसे ज़्यादा जो मानता हूँ, जाता भी रहता हूँ, अगर किसी ने सुना हो शारौली में भैरव जी जाती भी है पब्लिक पैदल यात्रा भी जाती है, तो मैं वहाँ गया था। मैं कि सर मैं बड़ी विकट स्थिति में हूँ, मैंने कम से कम दो महीने ये प्रॉब्लम फेस की है, ये एल एन डी एस आकाश। तो मैं जो अच्छा हो मेरे को ऐसा कुछ ऐसा करना कि अगर एलन बेस्ट, बेस्ट है इसके लिए तो मैं एलन जाऊंगा, आकाश बेस्ट है आकाश जाऊंगा, डी एस बेस्ट है ds जाऊंगा। आफ्टर कृपा है उसकी कि ऐसा कुछ हुआ, एक कुछ घटनाएं ऐसी घटी कि मेरे बालक ने भी मेरे से ये कहा कि एलन के टीचर उसने रिजेक्ट कर दिए और यहाँ की फैकल्टी को उसने एक्सेप्ट किया, और आज यहीं वो इलेवेंथ में पढ़ रहा है, नाम गर्वित सिंघल है उसका। और मैं एक छोटा सा एग्जांपल इसको देके समझाऊं आपको कि उस टाइम मेरे को कैसा लगा। एक आपने एक कहानी सुनी होगी, द्रौपदी का स्वयंवर चल रहा था, अर्जुन तीर लगाना था मछली की आंख पे। तो जब मैं उस स्थिति में चल रहा था तो मेरे को क्या है कि अर्जुन तो मैं बन रहा था, बाकी सब जब मेरे को कहा कि भाई मन में कि यार क्या दिख रहा है, तो मेरे को पत्ते भी दिख रहे थे, मछली भी दिख रही थी, पूरा ये सब कुछ दिख रहा था। तो एलन में गया तो मेरे को पता लगा कि चलो मछली मछली और पत्ते पत्ते दिखने लगे, बाकी की कुछ चीज़ दिखने लगी। आकाश का सोचा तो मछली मछली दिखने लगी। लास्ट में जब मैं फैकल्टी टीम से मिला तो सिर्फ मुझे मछली की आंख दिखी।
तो अब इसी से मैं पूरा आपको बता दिया कि वो मछली की आंख मेरे को मिली तो मेरा लग गया तीर, और मैं आज आपके सामने बोल रहा हूँ। और भगवान करे कि ऐसा हर महीने बोलूँ, हर साल बोलूँ। और आज तो केवल कल्पनाओं में बोल रहा हूँ, हकीकत ऊपर वाला भविष्य का तो पता नहीं। ऐसे ही मेरा छोटा बेटा था, तो जैसे ही उसके साथ हुआ था, जैसे टेंथ इसकी खराब हो गई थी, बिल्कुल साल भर पढ़ाई नहीं हुई थी, तो ऐसे ही नाइन्थ नेचुरल उसकी नाइन्थ खराब होनी थी, सिंगल चैप्टर उसको नहीं पढ़ाया गया था नाइन्थ में। तो मैंने उनसे कहा साहब मैं कि ये तो मैं एडमिशन करवा रहा हूँ, बट मेरा एक दूसरा बेटा है जो टेंथ में है, लेकिन नाइन्थ उसकी बिल्कुल साफ है, नाइन्थ में वो एक सिंगल लाइन उसको नहीं पढ़ाई गई थी। तो इनके एक अवधेश सर हैं बचपन के और इनके डायरेक्टर सर टिंकू जी, जिनको लोग टिंकू जी के नाम से जानते हैं, तो उनसे उनने कमिटमेंट किया था कि सर आपके बच्चे को पूरे जो भी हमारा सेक्शन है नाइन्थ का एक एक चैप्टर पढ़ाया जाएगा और टेंथ भी पढ़ाई जाएगी। मैंने कहा सर ऐसा बहुत ऐसे इंस्टीट्यूट देखे मैंने जो स्टार्टिंग में बोलते हैं आप नाइन्थ क्यों पढ़ाओगे दोबारा, कि सर ये हमारा इंस्टीट्यूट फेमस ही कमिटमेंट के लिए है। तो सही बता रहा हूँ, उस बच्चे की नाइन्थ भी एक एक चैप्टर हुई थी और टेंथ भी एक एक चैप्टर हुआ था। जो बच्चे की नाइन्थ बिल्कुल साफ थी वो एस टी एस सी में सेलेक्ट हुआ है, राज प्रतिभा खोज में सेलेक्ट हुआ। और अगर आशीर्वाद रहा सर का तो मे बी पॉसिबल कि वो भी अच्छा करेगा। तो मैं तो सर इतना ही कहूँगा आप सब मनोभावों से कि वाकई अगर बच्चे का भविष्य देखना है तो बहुत सुरक्षित हाथों में है। दूसरा सेकंड बच्चा कोटा जाए या वहाँ जाए तो कितनी पेरेंट्स को प्रॉब्लम होती है, ये मैंने बहुत महसूस किया है। खाना बनाना, हॉस्टल में अकेले रहना, खाना अगर वो मैस में खाएगा भी तो बहुत ऑयली खाना मिलता है, मैंने टेस्ट किया सर मजा के। फिर मदर का रोज रोना सबसे इम्पोर्टेंट कि बेटा जाएगा माँ कैसे रह रहा होगा, उधर वो जब फोन पे बात कर रहा हो तो उधर वो रोने लग जाती है, उसका डिस्टर्बेंस, मतलब टोटली पढ़ाई डिस्टर्बेंस। हाँ वो बहुत इंटेलिजेंट बालक है तो एक निकल सकता है, बाकी अगर नॉर्मल बालक है तो उसके संग वो मेहनत नहीं हो सकती माँ, क्योंकि ऐसी ना तो फैकल्टी उस पर ध्यान देगी और ना एटमोस्फियर उसके साथ होगा। तो मैं तो सर यही चाहूँगा कि मेरा तो यही अनुभव है कि बेस्ट है, और आने वाले टाइम में मैं फिर कह रहा हूँ अगर फैकल्टी ऐसे ही अपना पूरा सर्वस्व लुटाती रही तो यहाँ पर एडमिशन के लिए मंत्रियों की अप्रोच लगानी पड़ेगी। हाँ, और लोग बाग एलन को छोड़ के ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट यहाँ पढ़ने आएंगे। अगर सौभाग्य रहा इन्होंने बुलाया तो मैं इस वर्ड को दोबारा दोहराऊंगा कि मैंने सन 2022 में ये वर्ड बोला था कि यहाँ पर मंत्रियों की अप्रोच लगानी पड़ेगी और लोग बाग ऑल ओवर इंडिया के यहाँ पर पढ़ने आएंगे। इसी के सर सर मैं अपना अनुभव शेयर करता हूँ, हो सकता है आपके कुछ काम आया तो।
बहुत बहुत धन्यवाद संतोष सिंगल साहब का, उन्होंने अपने अनुभव शेयर किए। आ, कुछ अनुभव वास्तव में बहुत कुछ सिखा देते हैं और ये जो सर ने अपनी पूरी कहानी बताई ये बहुत बड़ी बात थी, ये बहुत भारी डिसीजन था, फीस जमा हो जाना, इसके बाद बच्चे को वहाँ भेजने के बाद डिसीजन को चेंज कर देना जो दसियों साल से पहले से प्रायोजित हो, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात थी। और अब हम इस मीटिंग को बहुत ज़्यादा आगे की तरफ नहीं बढ़ाएंगे। आज हमारी फैकल्टी मेंबर्स में आपने केवल दीवान सर को सुना है और आगे अब हम अपने और दूसरे जो हमारे एचओडी महानुभाव हैं उनको हम आगे की श्रेणी में आपको सुनाना चाहेंगे। एक हमारे खास गार्जियन और हैं जिनसे हम चाहेंगे कि आप इस केवल दो मिनट सुनें और उसके बाद हम इस मीटिंग को समापन की दिशा में ले जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सर।
सबसे पहले मैं माँ विद्या की देवी माँ सरस्वती को नमन करता हूँ और सभी को राम राम। देसी भाषा में जो है वो सब आ जाएंगे। अब उमेश सर ने कहा था तीन, तीन खंड में सारी चीज बताई इन्होंने, गार्जियंस, बच्चे और ये संस्था अपनी। तो अपना क्या रोल है, बच्चे को अपन को क्या करना है, इनसे क्या करना है। मैं झूठी बड़ाई नहीं करूंगा स्टेज पे। अपन को जो करना है वो ये करना है भाई, बच्चे पर नजर रखनी है, बच्चा क्या करता है क्या नहीं करता है। मेरा बच्चा इसी इंस्टीट्यूट में पढ़ता है, सीनियर यहाँ से की नीट की तैयारी कर रहा है, गंगानगर नवोदय में, नवोदय पास आउट है वो। तो वहाँ कलेक्टर साहब आए थे मीटिंग में, तो उन्होंने कहा भाई मेरी माँ जो है अनपढ़ थी बिल्कुल, फिर भी मेरे से पूछती थी बेटा आज क्या पढ़ा है। तो ये अपना फर्ज बनता है, अपना ये बनता है। बच्चा पढ़ रहा है पास में टीवी चल रही है, आप टीवी मत देखिए, त्याग करना पड़ेगा बच्चों को कुछ बनाना है तो। एक अभी सर ने कहा था कि मैं बच्चों को डॉक्टर बनाना चाहता हूँ, नहीं, ये जितनी होती है बच्चे की क्वालिफिकेशन होती है, जिद नहीं, आप उसके लिए सौ परसेंट दीजिए, उसके लिए रिजल्ट अपना आप आ जाएंगे। बच्चों को क्या करना है। अब आती है गलतियां, तो मैं खुद गवर्नमेंट सर्वेंट ही हूँ, पहले गंगानगर पोस्टेड था, मना डूंगर हूँ, तो वहाँ मेरे जोन डायरेक्टर साहब आए थे सीएससी के अंदर गंगानगर, तो वो कहे गलती करो, एक नहीं हजार करो। मैं ये ठीक है अधिकारी, तो उन्होंने कहा गलती एक बार करो दोबारा मत करो, गलती हर इंसान से होती है, एक गलती को दोबारा रिपीट मत करो। तो अपन को माँ बच्चों के साथ अपन को त्याग करना। मेरा बच्चा सुबह चार बजे उठता है, मैं ड्यूटी आठ बजे जाता हूँ, मैं चार बजे मैं उठ जाता हूँ चला के, उसको चाय बनाता हूँ, वो पढ़ लेता है। पापा इतनी जल्दी क्यों उठते हो? मैं सोचा इसका मन लगा रहेगा, इसलिए माँ लेट उठती है। तो अपन को त्याग तो करना, रिजल्ट अपना आप आ जाएंगे। मैं भी डॉक्टर की कोचिंग करने जयपुर गया था, जयपुर कॉलेज चलती थी चौड़ रास्ते में, तो वहाँ सर कह रहे थे कि आपका नंबर आया नहीं आया क्या पता, और इससे ऊपर बन जाओ, घबराना नहीं है कि आप डॉक्टर नहीं बने, कोई बात नहीं। तो और तीसरी बात आती है इंस्टीट्यूट की। अब अब ये कहते हैं सर कि एलन कोटा, ये क्या, मैं इसको मैं आप साफ शब्दों में समझाता हूँ, वहाँ कितने लड़के कोचिंग करते हैं और कितनों का सिलेक्शन होता है। अब ये अंतर तो लगाया करो, कोटा पढ़ाओ। मेरे से कही थी बच्चों कोटा कोचिंग कराओ आप, मैं क्यों भाई, बच्चा पढ़ेगा तो यहाँ भी हो जाएगा, बात बच्चे के ऊपर है, अपने ऊपर है। तो अब इसमें तीस लड़के हैं, अब पंद्रह का सिलेक्शन दस भी हो गए, कितने हो गए, वहाँ कितने पढ़ते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो एल एन एल एन कोई ऐसी बात नहीं है, पर बच्चे में काबिलियत अपनी यहाँ की है, तो रिजल्ट जब आएगा जब सब साफ हो जाएगा बिल्कुल। Thank you sir, ज़्यादा टाइम नहीं मैं आपको बहुत।
बहुत बहुत धन्यवाद संतोष जी का। तो आज इस मुख्य मीटिंग में हमारी प्लानिंग बस ये थी कि हम आपको अपनी स्ट्रेटजी बता सकें कि हम बच्चों को किस हिसाब से तैयार कर रहे हैं। इलेवेंथ का रिवीजन कराना हमारा मुख्य उद्देश्य रहेगा। ट्वेल्थ के साथ साथ चार चार बार रिपीट करेंगे हम। अभिभावकों, आपसे भी मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा। दो चीज़ें ज़रूर हमें वहाँ पर साथ आपका चाहिए। एक तो घर पे बच्चा होमवर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा, वो थोड़ा सा आप पूछ लिया करें। एक छोटा सा मेरा निवेदन है, माताओं से निवेदन है कि आप केवल ऐसे पूछ लीजिए होमवर्क आज का किया कि नहीं किया। यदि वो झूठ भी बोलेगा ना तो वो कितने दिन बोलेगा, बस आप एक छोटी सी मदद ये कर दीजिए। दूसरा, बीच में जो ये शादी बारात, पड़ोसियों की शादी, परिवार में शादियां, उनमें इलेवन ट्वेल्थ में यदि बच्चा पढ़ रहा है ना तो प्लीज मत भेजिए। आपसे रिक्वेस्ट है, एक दिन की एब्सेंट मत करवाइए। आप यदि सौ परसेंट प्रेजेंट बच्चे की करा पाते हैं ना, और उसके बाद रिजल्ट अगर गड़बड़ होता है, मैं जिम्मेदारी स्पेशली लूंगा कि हमारी जिम्मेदारी, हमारी कमी रह गई। आप रेगुलरिटी रखाइए, बच्चों का होमवर्क करवा दीजिएगा, घर पे रोज उससे पूछ लीजिएगा, सैटरडे आप एक बार यहां पर आ जाइएगा, इतना आप सहयोग कर दीजिए। एक महीने में एक बार मीटिंग कर लीजिए, दो महीने में एक बार कर लीजिएगा, इतना आपसे हम, हम सहयोग चाहेंगे। हमें और क्या सुधार होने चाहिए, आप में से जो भी अभिभावकगण सैटरडे आना शुरू करेंगे, इसी सैटरडे से हम उसे लिखेंगे, हम उसे आगे की तरफ और सुधार करना चाहेंगे। बहुत अच्छे सुझाव आपकी तरफ से आ सकते हैं। आपने भी, आप में से कई लोग शिक्षक बंधु भी हैं, कई लोग शिक्षा से जुड़े हुए हैं, अच्छे विचार रखते हैं, अच्छे सुझाव रख सकते हैं और हमें वो बताते हैं, हम उसमें अगर चीज़ों को जोड़ते हैं और वो चीज़ें बच्चों के लिए बेहतर होती हैं तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात होगी। आज इस सभा में आप सभी लोग उपस्थित हुए, इसके लिए मैं आप सभी का आभार व्यक्त करता हूं।